इक्विपमेंट, क्या क्या इक्विपमेंट यूज होते हैं उसके बारे में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। और आज हम ये भी डिस्कस करेंगे कि आईक्यूआई कैसे कितने टाइप के होते हैं, कौन कौन से आईक्यूआई हमको यूज करना चाहिए और कैसे आईक्यूआई क्या दिखाता है, सेंसिटिविटी कैसे दिखाता है फिल्म के अंदर। और हम लोगों को एक्सेप्ट करना है कि पहले तो फिल्म में एक्सेप्ट करना है कि रिजेक्ट कैसे करना है। वो मैं डिसकंटिन्यूटी की बात नहीं कर रहा हूं, जो डिसकंटिन्यूटी आएगा, lack of fusion, lack of penetration, tungsten inclusion, वो सब चीज की बात नहीं कर। सबसे पहले तो आपको फिल्म कैसे एक्सेप्ट करना है, वो डेंसिटी का लिमिट क्या होता है, वो वो सब चीज आज हम पूरा का पूरा डेप्थ में डिस्कस करेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं chapter number 14 specialised radiographic equipment. ठीक है, उसमें है पहला है स्क्रीन। स्क्रीन जो है बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। स्क्रीन, स्क्रीन के तीन टाइप है, lead foil screen, fluorescent intensifying screen and fluorometallic intensifying screen. तो आजकल हम फैब्रिकेशन इंडस्ट्री में हम अगर काम कर रहे हैं तो हम लोगों को जनरली यूज होता है लीड फॉइल इंटेंसिफाइंग स्क्रीन। ठीक है, तो ये तीन टाइप का हमारा three types of radiographic screen that enable to use the radiation beam more effectively. More effective लेने के लिए हम लोग तीन ए यूज करते हैं। इसमें पहला है lead foil screen. Lead foil screen मैंने यहां पे ड्रॉ किया है। सबसे बीचों बीच में जो मैं ये रेड कलर कर रहा हूं वो हमारा फिल्म है। ठीक है, यहां पे भी लिखा हुआ है, देखो ये फिल्म है, ये है फिल्म। इसके ऊपर जो है, इसके ऊपर जस्ट लगाया हुआ है दूसरा कलर का, मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ये दूसरा कलर का है, वो दोनों है lead screen front and lead screen back, ऐसा बोला जाता है। ऊपर का एक लीड स्क्रीन, नीचे का एक लीड स्क्रीन, और उसके बाद उसके ऊपर जो है वो कार्डबोर्ड रहता है, वो आपको देखना है कार्डबोर्ड। ये सब चीज इसके लिए इंतजाम होते हैं, बहुत सारे इसके रीजंस है। ऊपर का लीड स्क्रीन का क्या काम है, नीचे का लीड स्क्रीन का क्या काम है, ये कार्डबोर्ड क्यों लगाया जाता है, और इसके ऊपर कास्टल भी आता है वो क्यों लगाया जाता है, वो एक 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 डेप्थ में हम लोग डिस्कस कर रहे, करने जा रहे हैं अभी। देखो लीड स्क्रीन जो है, लीड फॉइल स्क्रीन बोलते हैं, लीड फॉइल इंटेंसिफाइंग स्क्रीन भी बोलते हैं। वो consist the thin lead sheet. पहले तो लीड शीट लगाया जाता है, उसके ऊपर भी नीचे भी। एक मिनट रुकिए, मैं आपको दिखा देता हूं जो लोग offline है उन लोगों के लिए। देखो ये जो है ये स्क्रीन है, ठीक है, ये स्क्रीन है, इसको ऊपर भी लीड रहता है, नीचे भी लीड रहता है। नीचे का जो है वो थिकनेस ज्यादा होता है, ऊपर का है 0.05 इंच तक अगल बगल में रहता है। देखो ये है। और फिल्म जो है सबसे पहले एक्सपोज नहीं हुआ है तो ब्लैक कलर का नहीं होता है। देखो ये फिल्म कैसा है, सिल्वर टाइप का है, ठीक है, ये silver approx silver blue silver type का है, ठीक है, पिंक, थोड़ा बहुत पिंक टाइप का भी है, ठीक है। तो ये ऐसा स्क्रीन होता है, ब्लैक एंड व्हाइट स्क्रीन नहीं होता। अभी उसके ऊपर भी लीड स्क्रीन लगाना है, उसके नीचे भी लीड स्क्रीन लगाना है। ये लगाने का फायदा क्या है, उसके बाद ये जो है ब्लैक कलर का कवर है वो विजिबल जो लाइट है उसको आने नहीं देगा, इसके लिए इसको ऐसा करके अंदर फिट किया जाता है। मैं आपको अभी थोड़ा फिट करके दिखाता हूं। देखो ये ऊपर हो गया, इसके बाद ये है नीचे हो गया, ठीक है, ऐसा ये सेटअप किया जाता है। इसके बाद ये समझो ये लाइट, लाइट टाइट हो गया। लाइट, लाइट ये क्या है मेरे भाई, लाइट क्या मैं क्यों बोल रहा हूं, लाइट या विजिबल लाइट, लाइट हो या फिर विजिबल, विजिबल लाइट, ये क्यों भाई, ये विलन है हमारा। हम लोगों को RT Film जो है वो कौन-कौन एक्सपोज कर सकता है, एक तो visible light, x ray and gamma, ये तीनों का तीनों हम लोगों का ये फिल्म जो है मैं अभी हाथ में दिखा रहा हूं वो, वो तीनों का तीनों एक्सपोज कर सकता है। तो हम लोगों को एक्सरे और गामा से कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलो वो एक्सपोज करेगा वो तो हमको काम है, लेकिन ये विजिबल लाइट जो बाहर से घुस जाएगा तो वो फोकट का हमारा फिल्म को एक्सपोजर कर देगा, फिर वो फिल्म धोएंगे तो हमको फजी इमेज महसूस होगा, या तो शायद अच्छा सा महसूस भी ना हो, कुछ फिल्म ही जाटो जैसा आया, ठीक है, ओके। दूसरी बात, अभी ये फिल्म जो मैंने आपको दिखाया वो एक पुराने जमाने से रिलेट करके दिखाता हूं। पुराने जमाने में लोग फोटोग्राफर थे, एक रोल रखते थे, फोटोग्राफर में रोल आता था, कैमरा के अंदर रोल आता था, तो वो रोल का क्या होता था, अंदर घुसा देते थे, एकदम ब्लैक लाइट जब रहता था उस टाइम पे वो रोल डालता था, रोल डालने के बाद फिर कैमरा फोटो खींचता था, फिर हम लोग उसको बोलते थे कि चलो अभी धोखे दे दो, तो थोड़ी दिन में धोखे दे, लेकिन, लेकिन कभी-कभी वो रोल एयर में ओपन हो जाता था। तब इसका मतलब क्या हुआ, जब एयर में ओपन हो जाना मतलब विजिबल लाइट उसके ऊपर पड़ जाता था तो पूरा का पूरा रोल फेल हो जाना, फिर, फिर से वो फोटो खींचने शायद आया होगा आप लोगों को एक्सपीरियंस शायद ऐसा हुआ होगा। तो ऐसा ही होता है, लाइट जो है वो विलन है। हम लोगों को जब RT Film कब जो कोई भी मैन्युफैक्चरर से हम खरीदते हैं तब हमको मेरे भाई वो लाइट से बचा के रखना है, जब तक वो डेवलप ना हो जाए तब तक लाइट से बचा। इसके लिए तो मेरे भाई डार्क रूम का अरेंजमेंट है। डार्क रूम का ऑलरेडी हमने एक चैप्टर एक घंटे तक डिस्कस किया कैसा डार्क रूम होना चाहिए, वो डार्क रूम इसी के लिए होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये आज का टॉपिक है लीड फॉइल स्क्रीन जो है थिन लीड शीट है, ऊपर भी लीड है नीचे भी लीड है। ऊपर का है बैक, फ्रंट, फ्रंट लीड बोलते हैं, नीचे का बैक लीड बोलते हैं। Usually mounted in cardboard base, cardboard base में ये माउंटेड होता है। अगर जिन लोगों को offline online में है वो लोग यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। अभी देखो lead screen are placed in front and back in film shown below. तो अभी पहले lead screen is front two important purpose. तो लीड स्क्रीन जो ऊपर लगाते हैं उसका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है भाई, अगर नहीं लगाया तो क्या-क्या कांड हो सकता है, उसके दो रीजन है। पहला रीजन है filter out the low energy radiation. Low energy radiation को है वो फिल्टर करता है, लो एनर्जी रेडिएशन फिल्म के अंदर पहुंचने ही नहीं देगा, वो पहले से ही एब्जॉर्ब कर लेगा। ऊपर का जो लीड लगाया हुआ है, समझो यहाँ पे ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर से पास होके ये RT Film है, यहाँ पे RT Film लगाया हुआ है। तो ये बीचों बीच में हमने ये जो है, मैं ये कलर का ड्रॉ कर रहा हूं, वो फिल्म है ऐसा समझो। तो ये जो फिल्म है, ऊपर का जो फिल्म है वो ऊपर ये लीड है, लीड लगाया है, उसको बोलते हैं फ्रंट, फ्रंट लीड, ठीक है। अभी ऊपर जो है रेडिएशन आया, रेडिएशन आने के बाद अगर लो रेडिएशन इसके ऊपर पड़ा तो वो रेडिएशन फिल्म के अंदर प्रॉपर लेटेंट इमेज जनरेट नहीं करेगा, वो झंडू बाम जैसा है, वो कुछ काम का नहीं है। तो इसी की वजह से ऊपर जो ये लीड लगाया हुआ है, लीड स्क्रीन, वो उसको, वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। वो क्या करेगा, वो फिल्म के ऊपर जाने ही नहीं देगा उसको। लो एनर्जी का जो रेडिएशन है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, तो वो फिल्टर का काम करेगा। फिल्टर का काम, घर में फिल्टर आता है ना, वो क्या काम करता है, अच्छा सा पानी गल लेता है, अच्छा अच्छा जो कचरा कचरा है वो, वो एकदम सोख लेता है, बाकी का सब अच्छा पानी है वो नीचे निकलता है और वही पानी हम पीते हैं फिल्टर के अंदर। वही सिचुएशन यहाँ पे बनने वाला है। यहाँ पे ऊपर से एक्सरे आया, लेकिन अगर उसका रेडिएशन लो है तो वो फिर ऊप-, नीचे जाने ही नहीं देगा, ठीक है। दूसरा उसका काम क्या है, increase the photographic action on the film, discuss in next next paper, मतलब नेक्स्ट पेज। तो इंक्रीज द फोटोग्राफिक मतलब जो देखो ऊपर से आया लो इमेज, लो रेडिएशन को सोख लिया, तो इसका मतलब यह हुआ कि हाई रेडिएशन को नहीं सोखेगा, सोखेगा लेकिन इतना भी नहीं सोखेगा। और क्या होगा, वो फिल्म के ऊपर जो हाई रेडिएशन गिरेगा तो अच्छा का अच्छा इमेज हमको मिलेगा, ठीक है। दूसरा स्कैटरिंग जो है, स्कैटरिंग है उसको भी वो कंट्रोल करेगा। दूसरा यहां पे समझो ऐसा कोई स्कैटरिंग आया तो उसको भी कंट्रोल करेगा, वो भी फिल्म के अंदर जाने नहीं देगा। Lead screen in the back of the film, मतलब एक पीछे की साइड में जो होता है वो ऑफन थिकर शीट, वो मोटा रहता है, ऊपर वाला थोड़ा पतला रखना है और नीचे वाला है वो मोटा रखना चाहिए। देखो यहां पे शायद दिखाया है ये नीचे के साइड वाला, ठीक है, ये बैक, बैक फिल्म जो है यहाँ पे, ये नीचे ऊपर फिल्म है और उसके ऊपर भी लीड लगाया हुआ है, ठीक है। बीच में फिल्म है, ऊपर लीड है, नीचे लीड है, उसका थिकनेस एकदम छोटा सा रहता है, ये बात याद रखो। और जो हमारा बैक फिल्म है वो often thicker sheet and so absorb the radiation back scatter. अभी back Scatter का आपने लोचा लापसी समझा। देखो तीन टाइप के स्कैटरिंग होता है, एक तो इंटरनल स्कैटर, दूसरा है वो साइड वॉल स्कैटर, तीसरा है बैक, back Scatter. अभी back Scatter जो है वो क्या करेगा, यहां से समझो ऐसा करके नीचे आया और ऐसे ही रिटर्न जाएगा, लेकिन यहां तो पहला फिल्म के पहले तो उसको लीड मिलेगा, तो लीड भाई उसको जाने ही नहीं देगा। अगर हाँ थिकनेस ज्यादा है इसके लिए जाने नहीं देगा, मेरा कहने का मतलब यह है कि यहां पे back Scatter को भी वो कंट्रोल करेगा, कंट्रोल तो नहीं उसको ही एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। तो ये फंडा क्लियर है। ऊपर का क्या काम करेगा, लो वाले को सोख लेगा, नीचे का काम क्या करेगा, वो back Scatter जो होता है उसको भी सोख लेगा। मतलब फिल्म के अंदर आलू मालू झंडू बाम जैसा कोई भी एक्सरे अंदर नहीं घुसेगा। जो अच्छा वाला है, क्वालिटी वाला एक्सरे है, क्वालिटी वाला रेज है या क्वालिटी वाला गामा है, वही जाने देगा।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Lead screen act intensifier because X-ray and gamma rays cause the electron liberate from the lead. अभी दूसरा प्रॉब्लम क्या है, कभी-कभी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता रहता है। हमने देखा ना क्रॉम्पटन इफेक्ट में क्या होता है, क्रॉम्पटन इफेक्ट में ऊपर से न्यूट्रॉन मारते हैं तो मेरे भाई ऊपर से समझो कोबाल्ट को न्यूट्रॉन का मारा करते हैं तो खाली, खाली एक्सरे सॉरी गामा ही नहीं निकलता है, उसमें अल्फा भी निकलता है, बीटा भी निकलता है, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन भी निकलता है, ठीक है, और इतने सारे चीज निकलते हैं। तो इसमें से अल्फा निकलेगा तो उसको भी यहाँ पे रोक के रखेगा, डेफिनेटली रोक के रखेगा। बीटा को भी शायद रोक के रखे, बीटा वो इलेक्ट्रॉन है, बीटा जो है वो इलेक्ट्रॉन है, वो भी निकलेगा, गामा भी निकलेगा। अभी बीटा यहाँ पे समझो आया तो यहाँ पे आने के बाद फिल्म के ऊपर गया, फिल्म के ऊपर जाने के बाद वो इलेक्ट्रॉन साला फिल्म के अंदर घूमता रहेगा सांप की तरह, स्नैक की तरह। जहां जहां पे वो घूमेगा वहां वहां पे वो एक फजी इमेज जनरेट करेगा, ब्लैक ब्लैक लाइन सा महसूस करवाएगा हमको। तो हम लोगों को तो ऐसा लगेगा ये साला यहाँ पे क्रैक है कि नहीं है। एक्चुअली वो कुछ नहीं था, वो इलेक्ट्रॉन था, वो इलेक्ट्रॉन फिल्म के अंदर घूम रहा था। जैसे हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन क्रैक आता है तो रीजन क्या होता है, हाइड्रोजन भी कैसे घूमता रहता है मेटल के अंदर और फिर बाहर निकल जाता है। बाहर निकलने के बाद जहां जहां से हाइड्रोजन जाता है वहां पे क्रैक करने करके जाता है। फिर RT लेंगे तो हमको पता चलेगा यहां पे तो क्रैक दिखा रहा है। वैसा ही ये फिल्म के अंदर इलेक्ट्रॉन करेगा, फिर इलेक्ट्रॉन जो है फिल्म के अंदर घूमता रहेगा और काम का चीज नहीं है। अभी दूसरी बात समझो, lead screen interfere X-ray and gamma फिर ये तो हमने समझ लिया। If the lead screen is very close of the film तो हम लोगों को बहुत फायदा है। अगर क्लोज नहीं है तो कांड क्या होगा? सबसे पहले हम लोग, मैं आपको यह बताता हूं, अभी मैंने दिखाया ना कि लीड स्क्रीन दोनों के ऊपर, मतलब एकदम बीचों बीच में हमारा फिल्म है, एकदम टच और टच है, उसमें कोई गैप नहीं है। अगर गैप होगा, इन केस गैप है, समझो, समझो ये मेरा बीच वाला फिल्म है, ये है मेरा बीच वाला फिल्म है, यहां पे लिखा भी है फिल्म, ठीक है। इसके ऊपर ये लीड है, ये लीड साला ऐसा है, समझो यहां पे ऐसा गैप है एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, यहां पे भी ऐसा गैप है, एक मिनट। तो अभी एक्सरे ऊपर से आएगा, ऊपर से एक्सरे आया तो यहां पे उसको एंगल मिल गया, यहां पे एंगल मिलेगा तो शायद अगर कम रेडिएशन वाला रहेगा तो कम, कम एक्सरे का एनर्जी रहेगा तो ऐसे वो टर्न लेगा, मतलब वहां पे एंगल बनाएगा, और एंगल बना के यहां पे समझो ये फिल्म के ऊपर आया। तो कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि यहां का इमेज जो है वो हमको यहां पे मिलेगा, इसका मतलब थोड़ा दूर मिलेगा। लेक ऑफ फ्यूजन यहां था, हमने काट दिया यहां पे, ग्राइंडिंग के बाद, ग्राइंडिंग करने के बाद हमने वहां पे काट दिया, फिर वो ग्राइंडर हमारे पास घूमते घूमते आता है, साहब हम तो कुछ घंटा मिला नहीं, वहां पे लेक ऑफ फ्यूजन ना तो पोरोसिटी कुछ नहीं है, तो कैसे होगा? लीड स्क्रीन जो है उसने डायरेक्शन एक्सरे का थोड़ा बहुत चेंज किया, तो इसी की वजह से गैप नहीं रखने का। यहाँ पे देखो इतना गैप है, देख रहे हैं आप, यहाँ पे भी गैप है। तो अभी दू-, दूसरा मैं आपको दूसरी तरह से समझाता हूं। समझो यहां से आया और ये, ये यहाँ पे एंगल होने के चक्कर में ये शायद निकल भी जाए, ये यहाँ पे आया, ये शायद ऐसे भी आ जाए एंगल की तरह, मतलब इमेज भी चेंज करेगा, समझे आप। इसके लिए आपको गैप नहीं रखना है, एकदम टच और टच रखना है ये लीड कॉइल को, ठीक है। Both front and back lead screen added in formation of the image and due to the effect of scattering radiation. तो स्कैटरिंग रेडिएशन को भी वो कंट्रोल करता है अगर एकदम नजदीक में है तो। Any space between screen and film, अगर स्पेस रखा आपने, आ-, आपका फिल्म है वो और स्क्रीन के अलावा the electron spreading causing the fuzzy image, तो वो इलेक्ट्रॉन कैसे भी घुसेगा और डायरेक्शन में घुसेगा और जैसे ही डायरेक्शन चेंज होगा उसका वो फिर धीरे धीरे ट्रैवल करना लगेगा फिल्म के अंदर, और फिल्म के अंदर ट्रैवल किया तो आपको पता है फजी इमेज मिलेगा। तो मैं ऑलरेडी समझाया, आगे बढ़ते हैं। Lead screen essentially intensify the high energy rays and absorb the low energy rays. Yes, definitely. Lead screen जो है वो क्या काम करेगा? इंटेंसिफाई मतलब फिल्टर जैसा काम करेगा, हाई एनर्जी को ही पास होने देगा और उसको थोड़ा बहुत उसको भी एब्जॉर्ब करेगा और लोअर एनर्जी को भी वो एब्जॉर्ब कर लेगा। लेकिन हाई एनर्जी को समझो एब्जॉर्ब किया तो भी वो तो जाने ही वाला है, तो वहां पे हमको प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लो एनर्जी वाला जाएगा तो हम लोगों को प्रॉपर लेटेंट इमेज नहीं मिलेगा। इसके लिए लो एनर्जी को रोक के रखता है। आगे the intensification effect is most effectively above 150 kilowatt. अगर इंटेंसिफायर मतलब ये जो हमारा इंटेंसिफायर होता है, फिल्ट्रेशन होता है, वो बहुत अच्छा है 150 किलोवाट से अबव अगर हमने वो उसका एनर्जी रखा। एक्सरे में रहता है ना, ऊपर मैंने समझाया ना कि एक्सरे जो होता है उसके ऊपर ऊपर वॉल्यूम जैसा बटन जैसा रहता है, वॉल्यूम तो नहीं रहता है, ऐसा आप समझो टेम्पररी, जैसे रेडियो में कैसे आवाज अप एंड डाउन करते हैं या तो मोबाइल में कैसे हम लोग आवाज प्लस और माइनस करते हैं, तो वैसा ही हम लोगों को इफेक्टिव तभी मिलेगा जब 150 किलोवाट से ज्यादा है, तब हमको अच्छा सा अच्छा मिलेगा। और अगर 150 से कम है तो शील्डिंग इफेक्ट जैसा वो लीड करेगा काम, और उसकी वजह से हम लोगों को थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। ओके, अभी दूसरी बात, अच्छा रेडियोग्राफर क्या करेगा? अच्छा रेडियोग्राफर ऐसा काम करेगा, और अच्छा रेडियो, रेडियो टेक्न, रेडियोग्राफिक टेक्निक, टेक्नीशियन जो है वो ऐसा काम करेगा कि एक्सरे को ऐसा सेट करेगा, ऐसा सेट करेगा ताकि वो बराबर फिल्म के ऊपर पहुंचे सब चीज, ना तो ज्यादा ना कम।
ठीक है। अगर ज्यादा रेडिएशन हम रखेंगे, ज्यादा उसका किलोवाट रखेंगे तो एनर्जी ज्यादा होगा और ज्यादा एक्सरे जो अगर एक्सपोज होगा फिल्म के अंदर तो फिल्म ब्लैक बन जाएगा, और अगर कम होगा तो फिल्म व्हाइट बन जाएगा। तो दोनों में लोचा है। इसके लिए अच्छा रेडियोग्राफर क्या करेगा, मिनिमम भी नहीं रखेगा, मैक्सिमम भी नहीं रखेगा, एकदम मिडल वाला रहेगा, ताकि वो पूरा का पूरा हमारा जॉब है वो पेनेट्रेट हो जाए और फिल्म के अंदर पूरा का पूरा RT एक्सरे जो है वो गिराए। ठीक है। और लीड स्क्रीन मस्ट बी, क्या लिखा है, must be free of holes, scratches, wrinkle and pits. बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, लोगों का एक्सपीरियंस भी होगा होगा कि एक ही जगह पे कोई पोरोसिटी आता ना, एक ही जगह पे आता, कोई स्क्रैचेस आता ना, वो एक ही जगह पे। जितना भी RT Film देखो, करीबन मैंने तो 40-40 RT Film देखने के बाद जब कॉन्ट्रैक्टर नहीं मानता है, एक अमेरिकन कंपनी का बात करता हूं, कॉन्ट्रैक्टर नहीं मानने के बाद मैं कंप्लेंट करता हूं तो उसका 15 लाख का बिल रुकवा दिया गया है। तो कहने का ये तो देखो सिंपल है, ऐसा मेरा कोई इंटेंशन नहीं है, लेकिन मैं हम लोग कितनी बार बोलेंगे कि भाई तुम एक काम करो, लीड स्क्रीन को बदल दो, क्योंकि वो स्क्रीन के अंदर वो जो ऊपर लीड है उसके अंदर हॉल है, ऊपर का जो लीड है उसके अंदर हॉल है, हॉल के वजह से यहाँ पे एक्सरे ज्यादा पास हो जाएगा और वहां पे फिल्म के अंदर पोरोसिटी जैसा हमको महसूस होगा, फिर हम लोग बोल देंगे यहाँ पे पोरोसिटी है। एक्चुअली वो मटेरियल में नहीं था, वो लीड के अंदर था। लीड जो है उसके अंदर स्क्रैचेस भी होते हैं, कभी-कभी खड्डा होता है, कभी-कभी पिटिंग्स होते हैं। पिटिंग जो है वो भी हम लोगों को ऐसा लगता है कि यार RT Film के अंदर ये मतलब जॉब के अंदर ये पिटिंग जैसा कुछ है, पिटिंग तो नहीं समझेंगे, लेकिन वहां पे वो फिल्म जो है वो ब्लैक आएगा तो हम लोगों को ऐसा लगेगा यहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, चेक सरफेस देंगे, लेकिन वहां पे तो कुछ होगा नहीं। लेकिन प्रॉब्लम किसमें था? प्रॉब्लम था लीड स्क्रीन में। बहुत ऐसे घनचक्कर कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, कितनी बार बोलने के बाद करीबन दो-दो साल तक एक ही स्क्रीन चलाते रहते हैं, एक ही लीड। अभी क्या होता पता है, जब आप RT करने जाते हैं वहां पे ग्राइंडिंग मारा होता है, Welding हुआ होता है, वहां पे RT Film चिपकाते हैं तो ग्राइंडिंग जो बर्स है ना, ग्राइंडिंग बर्स, वो फिल्म के अंदर चिपक जाता है। जैसे मोबाइल हमारे हाथ से अगर मिट्टी में नीचे गिर जाएगा तो क्या होगा, उसके ऊपर कैसे कचरा कचरा निकल आएगा, कचरा कचरा चिपक जाएगा, वैसा ही कचरा कचरा हमारे फिल्म के ऊपर, मतलब ये भले ही फिल्म अभी क्लोज है, अभी बाहर नहीं है, लेकिन उसके ऊपर चिपकेगा। फिर क्या होगा, कचरा बराबर साफ नहीं करेंगे तो धीरे धीरे वो अंदर उतरेगा, कैसे भी कोई भी जगह मिलेगा वहां पे उसके अंदर उतरेगा वो ग्राइंडिंग बर्स, वो फिर अंदर जाएगा, फिर ऐसा अंदर जाके फिर कुछ इतना सारा अंदर कचरा इकट्ठा हो जाएगा कि सभी फिल्म लेंगे ना, सभी फिल्म में, क्योंकि लीड स्क्रीन तो एक ही है, वो एक ही फिल्म के अंदर लोग, चलो 5 से 6 है समझो, 5 से, लेकिन एक ही फिल्म बार बार यूज किया जाता है, एक ही स्क्रीन बार बार यूज किया जाता है, उसके चक्कर में वो कचरा सभी में आता है।
और सभी में ब्लैक ब्लैक स्पॉट दिखाता है। जितना RT Film लो सभी में ब्लैक ब्लैक स्पॉट के चक्कर में या तो पोरोसिटी के चक्कर में हम लोग तंग आ जाते हैं। ये साला एक ही जगह आता है, वो भी याद रखो आप, उसका जगह भी चेंज नहीं होता है। अगर ऐसा कचरा अंदर घुस गया मेटल का तो जगह भी चेंज नहीं होता है। तो इसी की वजह से यहाँ पे मस्ट वर्ड यूज किया है, lead screen must be free of holes, उसमें कोई हॉल्स नहीं होने चाहिए। वो जो लीड था उसमें हॉल नहीं होने चाहिए, उसमें स्क्रैचेज नहीं होने चाहिए, उसमें रिंकल नहीं होने चाहिए, उसमें पिट्स नहीं होने चाहिए, मतलब पिटिंग जैसा कुछ होना नहीं चाहिए। भाई समझ में आ रहा है कि ऊपर से जा रहा है? चैट बॉक्स में तो मैं बोल रहा हूं, पता नहीं आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चैट बॉक्स में कोई हिलो भाई। लीड स्क्रीन का समझ में आया? लीड का जो फॉइल रहता है ऊपर एंड नीचे, वो कचरा नहीं रहना चाहिए। बहुत सारे कंस्ट्रक्शन में लोग आजकल काम करते हैं, RT Film व्यूअर जो है, आरटीएफआई इंजीनियर है, उसको बहुत इसका प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। जनरली ये बहुत फेस करना पड़ता है, लोगों को आइडिया है भी, और हम लोगों को सुधारना है। और क्या सुधारना है भाई? कॉन्ट्रैक्टर को बोलना है भाई मुझे तुम्हारा स्क्रीन दिखा, फिर स्क्रीन को साफ करो। कुछ कुछ ऐसे कचरे लोग रहते हैं, अरे समझते ही नहीं है, उसके बाद पैसा नहीं है, पता नहीं क्या है, उसको तो क्या करना है, वो लीड स्क्रीन को हाथ से या कपड़े से साफ करना है, वो भी नहीं करते हैं। तो ये गलत बात है। आप लोगों को जनरल याद रखो, एवरी स्पॉट में वो लीड फॉइल को साफ करना चाहिए, ताकि इसमें कचरा है तो नीचे गिर जाए, कोई मेटल का टुकड़ा भी छो-, छोटा मोटा ग्राइंडिंग बस भी चले गए तो निकल जाए। आगे बढ़ते हैं। Flaws such as those may appear on the radiograph and mistaken is discontinuity in the specimen. फिर हम लोग क्या सोचेंगे कि साला ये तो लीड फॉइल, देखो फ्लो सच एज, ये फ्लो जैसा हो गया, मे अपीयर, हम लोगों को ऐसा लगेगा कि रेडियोग्राफ में मिस्टेक हो गया है या तो फिर डिसकंटिन्यूटी है इन स्पेसिमेन के अंदर, लेकिन ऐसा कोई घंटप्पा भी होता नहीं है। गलती किसमें होता है? लीड स्क्रीन के अंदर। लीड स्क्रीन ही साला खड्डे वाला होता है, लीड स्क्रीन ही उसमें हॉल वाला रहता है। लोगों को एक्सपीरियंस हुआ होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Screen that have been damaged and can not be properly clean should be discard. देखो यहां पे क्लियर लिखा है ये लाइन में, screen that have been damaged, मतलब अगर आपका स्क्रीन जो है लीड फॉइल का स्क्रीन है, ऊपर का लीड जो है वो डैमेज हो चुका है तो आपको उसको तुरंत बदलना चाहिए, और कैन नॉट प्रॉपरली क्लीन तो भी आपको डिस्कार्ड करना चाहिए। अगर प्रॉपरली क्लीन भी नहीं है तो क्लीन करना चाहिए, अगर डैमेज हो गया तो उसको डिस्कार्ड करना चाहिए। तो ये फंडा था हमारा लीड स्क्रीन का। अभी डॉक्टरी लाइन में थोड़ा जाते हैं। दूसरा हमने हमारा टाइप है फ्लोरोसेंट इंटेंसिफाइंग स्क्रीन। देखो यहाँ पे नया कोई रॉकेट नहीं है, तीन टाइप की स्क्रीन है। तीनों टाइप की स्क्रीन में मैं आपको एक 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 स्क्रीन समझा। लीड फॉइल इंटेंसिफाइंग स्क्रीन पहला हमने समझ लिया, ऊपर भी लीड नीचे भी लीड। लीड का थिकनेस ऊपर वाले का 0.05 इंच, नीचे वाले का 0.10 इंच, नीचे वाले का जितना मोटा लो उतने लिए हमारे लिए अच्छा है, एक दूसरे को नजदीक में चिपकाना है। Fluorescent intensifying screen, fluorescent intensifying screen में क्या होता है?
फ्लोरोसेंट इंटेंसिफाइंग स्क्रीन में एक कैल्शियम टंगस्टन करके एक केमिकल आता है, वो फिल्म के अंदर रहता है। जैसे ही उसके ऊपर लाइट इमिट्स होता है, लाइट उसके ऊपर पड़ता है, वो चमकता है। आईना है आईना, उसके ऊपर हम लोग टॉर्च मारेंगे तो कैसा चमकेगा, वैसा वो चमकेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास कैल्शियम टंगस्टन, वो फिल्म जो है कैल्शियम टंगस्टन का टंगस्टेट का बना हुआ है। पहला जो फिल्म था वो एजीबीआर का ही था, ठीक है, वो भी ऐसा हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। Fluorescent screen contain the certain chemicals which emits the light when they absorb X-ray and gamma rays. जब एक्सरे एंड गामा रेज वो फिल्म के अंदर पड़ेंगे तब वो इमिट्स होना स्टार्ट होगा और हमको अच्छे से दिखेगा। देखो यहाँ पे क्या है, कैल्शियम टंगस्टन क्रिस्टल है, देखिए यहाँ पे एकदम व्हाइट है, ये इमिट ज्यादा हो रहा है। देखो यहाँ ये विजिबल लाइट पड़ा है तो भी यहाँ पे हो रहा है और यहाँ पे एक्सरे पड़ा हुआ है, मतलब हम लोगों को प्रॉपर इमेज भी इसमें मिलने का चांसेस है। Calcium tungsten tungstate is one of the chemical and this emit the light is called fluorescent. Fluorescent में वो इमिट होगा। पुराने जमाने में रेडियम आता था ना, हम लोग रेडियम का घड़ी पहनते थे तो लोगों को छोटे छोटे थे तब दिखाते थे, देखो मेरे, मेरा घड़ी चमक रहा है, तो वैसा है, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Visible light emits from the screen will further expose the radiographic film. अगर विजिबल लाइट इसके ऊपर इमिट्स होता है तो screen will further expose radiographic film. तो ये जब जनरली है ना, इसको ऐसा बोल सकते हैं, lead screen give the better definition than fluorescent screen. तो हम लोगों का जो पुराना था ना, अभी हमने वो बात किया ना, lead, lead screen intensifying screen, वो, वो अच्छा है। ये आजकल जनरली डॉक्टर लाइन में यूज होता है, हमारे लिए यहाँ पे यूज नहीं है, ठीक है। और दूसरा, spreading visible light emits the fluorescent screen, ये भी एक काम का चीज है। Poor definition is caused by spreading the visible light emits the fluorescent screen, तो ये थोड़ा गड़बड़ वाला है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा है फ्लोरोमेटालिक इंटेंसिफाइंग स्क्रीन। उसमें नया कोई रॉकेट नहीं है, ऊपर का और दूसरा, पहला और दूसरा जो समझा ना, वो दोनों का कॉम्बो है, ठीक है। Fluorometallic screen combination and advantage of the lead foil. Lead foil का क्या एडवांटेज था, तो कि ऊपर का जो एक्सरे जा, जा रहा था उसका लो जो वाला, लो वाला था उसको शोख लेता था, और नीचे, लेकिन नीचे वाले का बैक, बैक, back Scatter जो था उसको कंट्रोल करता था। तो यहाँ पे हम वो नीचे लगाना है ताकि वो back Scatter को कंट्रोल करे, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। तो screen absorb the scattering radiation which lead foil and same time provide the visible light, increase the intensifying. तो ये स्पीड वाला है, जल्दी से तुरंत हमको आंसर देगा, तुरंत हमको फिल्म धोने का ज्यादातर वो मगज होल्ड करने के लिए फिल्म होल्डर का यूज होता है या तो कैसेट का यूज होता है। फिल्म होल्डर जो है वो ये कुछ ज्यादातर आजकल यूज नहीं होता है, इसका थोड़ा बहुत आजकल मैंने देखा हुआ है यूज करते हैं लोग। तो ये जो है, ये हमारा काम ये है कि प्राइमरी फंक्शन ये दोनों का ऐसा है कि ये फिल्म होल्डर जो है या कैसेट है वो maintain the light tight environment. तो हमारा विलन कौन है? विलन है विजिबल लाइट। विजिबल लाइट है वो विलन है।
एक्सरे है, गामा है, वो तो हमारा काम का चीज है, उसी को तो हमको फिल्म धोना है, उसी को अगर एक्सपोज होता है तो, लेकिन विजिबल लाइट भी एक्सपोज हो जाएगा तो हमारा पूरा का पूरा RT Film फेल हो जाएगा, वो लाइट से एक्सपोज होने के चक्कर में प्रॉब्लम हो जाएगा। इसके लिए प्राइमरी फंक्शन जो है ये फिल्म होल्डर का क्या है, primary function of any film holder और cassette to maintain the light tight environment of the radiographic film. तो ये सब चीज था। आ, अभी, अभी हम आज का सेशन स्टार्ट कर रहे हैं यहां से रेडियोग्राफिक इमेज क्वालिटी इंडिकेटर IQI। IQI में जनरली दो टाइप के आजकल मार्केट में यूज होते हैं, जो है वायर टाइप IQI और होल टाइप IQI। Wire type IQI है मार्केट में बहुत ज्यादा यूज होता है, तो आज हम वायर टाइप IQI के बारे में पूरा का पूरा डिस्कस करते हैं। उसका मटेरियल क्या होता है, कौन सा मटेरियल में कौन सा IQI use करना है, क्यों यही IQI use करना है, वो सब चीज डिस्कस करते हैं। इसके बाद में कल हम होल टाइप का IQI के ऊपर डिस्कस करेंगे। देखो, व्हेन सिलेक्टिंग द IQI, जब सिलेक्ट करते हैं फॉर प्रोक्योरमेंट या तो किधर किधर से भी हम खरीदते हैं, तो following factors will be consider. तो तीन फैक्टर हमको ध्यान रखना है। पहला फैक्टर है determine the alloy group of the material to be examined. कौन सा टाइप का हमको अलॉय ग्रुप है, कौन सा मटेरियल है, डुप्लेक्स स्टेनलेस स्टील है, निकल बेस अलॉय है या कार्बन स्टील है, स्टेनलेस स्टील है, कौन सा टाइप का आपका अलॉय है उसके ऊपर सिलेक्शन करना है। समझो हम, मैं ये बोलूं कि ये मेरा IQI है, ये कार्बन, ये ग्रुप नंबर 1 का है IQI, उसमें ग्रुप नंबर 1 क्या है वो हमें समझाएगा, लेकिन ग्रुप नंबर 1 का है कार्बन स्टील में वो IQI use किया, वही सेम IQI जो है वो मैं डुप्लेक्स में यूज कर सकता है, निकल बेस अलॉय में यूज कर सकता है, टिटेनियम में यूज कर सकता है, एल्यूमिनियम में यूज कर सकता है कि नहीं कर सकता है? तो नहीं, ऐसा नहीं है, आप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे ग्रुप नंबरिंग सिस्टम है, वो पूरा का पूरा आज मैं समझाएगा। यहाँ पे 1 का मतलब क्या है, 0 1 का मतलब क्या है, 0 2 का मतलब क्या है, 2 का मतलब, 3 का मतलब, 4 का मतलब, एंड 5 का मतलब क्या है, वो आज समझाएगा, तभी आपको पूरा एकदम सेट होगा। ठीक है, तो पहले group maintain the determine the alloy group of the material to be examined. दूसरा है determine the thickness of thickness और thickness range of the material to be examined. Thickness range ये भी इंपॉर्टेंट है, तो शायद यहाँ पे थिकनेस रेंज दिया गया है, तो मैं आपको थोड़ा बहुत थिकनेस रेंज का एक टेबल दिखा देता हूं। ठीक हो, देखो ये है हमारा थिकनेस रेंज का टेबल। समझो आपका IQI कौन सा यूज करना है, कौन से टाइप का IQI use करना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो जनरली IQI है चार सेट वायर टाइप के IQI में, set A, set B, set D and set C, मतलब ए बी सी डी, ऐसा चार टाइप के IQI set होते हैं। ये फंडा क्लियर है ASTM के हिसाब से, ASME के हिसाब से अगर आप काम कर रहे हैं तो ये आप माइंड में रट्टा मार लो, Set A, set B, set C and set D, ये चार टाइप के आईक्यूआई होते हैं। आईक्यूआई जो सेट ए है उसमें 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 एंड 6 ऐसा करके होता है, ठीक है। फिर आईक्यूआई बी में जाएंगे तो ये 6 नंबर सेम यहाँ पे रिपीट होता है, थिकनेस वगैरह सब सेम है। देखो 0.25, 0.25, मतलब ये सब चीज सेम है, नया कोई रॉकेट नहीं है। ये 6 नंबर यहाँ पे सेम टू सेम रिपीट होता है, 6, 7, 8, 9, 10 और 11, और 11 नंबर जो है वो यहाँ पे सेट सी का पहला है, तो 11, 12, 13, 14, 15, 16 और 16 नंबर है यहाँ पे अगेन रिपीट होता है, 16, 17, 18, 19, 20, 21। देखो ये चार टाइप के आईक्यूआई है। अभी रही बात हम लोगों को कौन से मटेरियल में कौन सा आईक्यूआई यूज करना, हमें कैसे पता चलेगा? हमें भाई ऐसे पता चलेगा, हम यहाँ पे एक टेबल दिखाया गया है, देखो ये टेबल जो है मैंने एएसएमई से लिया हुआ है, ठीक है, क्रेडिट पूरा एएसएमई को है। ओके, आईक्यूआई सिलेक्शन कैसे करेंगे, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कितने टाइप के टेक्निक्स होते हैं। तो जनरली तीन टाइप की टेक्निक्स होती है। पहला है सिंगल वॉल सिंगल इमेज, जिसमें सिंगल वॉल सिंगल इमेज, समझो एक मेरा ऐसा एक कोई पाइप है, ठीक है, ये पाइप में बीच में मैं रखता हूं मेरा सोर्स, तो सोर्स ऐसे रेज फेंकेगा, ऐसा चारों डायरेक्शन में सब जगह पे रेज फेंकेगा, राइट, चारों डायरेक्शन में रेज फेंकता है। समझो मैं यहाँ पे ऐसा फिल्म चिपकाता हूं, ऐसा फिल्म, तो इसका इमेज कैसा आएगा? सिंगल वॉल, ये एक ही वॉल को क्रॉस करने वाला है, यहाँ पे एक वॉल को ही क्रॉस करने वाला है और एक वॉल का ही इमेज हमारे फिल्म के अंदर आने वाला है। इसके लिए इसको बोलते हैं single wall single image. IQI all time दो जगह पे लगाया जाता है। पहला जगह है यहाँ पे, समझो आईक्यूआई लगाया तो उसको बोलते हैं सोर्स साइड आईक्यूआई। ये सोर्स उसके सबसे सोर्स उसके एकदम फेस टू फेस है, ठीक है। इसके लिए दो टाइप के आईक्यूआई हम लोग दो जगह लगाया जाता है, या तो सोर्स के साइड में, या तो फिल्म साइड में, या तो यहां पे आईक्यूआई, ठीक है, यहां पे दोनों में से कोई एक जगह लगाए। लेकिन कोड ऐसा बोलता है कि भाई जब तक आपको कोई ऑप्शन नहीं है तभी आपको यहां पे यूज करना है, अदरवाइज यहां यूज नहीं करना है। मतलब फिल्म साइड तभी लगाना है, फिल्म साइड या आईक्यूआई यहां पे तभी लगाना है जब तक आपको यहां पे चांस मिले। ये आईक्यूआई यहां पे आईक्यूआई समझो फिल्म साइड लगाया, ठीक है, तो आईक्यूआई मतलब image quality indicator, image quality indicator IQI को बोलते हैं। अभी आईक्यूआई सोर्स साइड लगाया है तो कोड ऐसा बोलता है ऑल टाइम आपको प्रिफर्ड सोर्स साइड ही करना। अगर पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल नहीं है तो ही आपको फिल्म साइड जाना है, लेकिन जब तक पॉसिबल है तब तक आपको सोर्स साइड लगाना है। ओके, दूसरी बात, समझो सोर्स साइड आईक्यूआई लगाया तो क्या होगा, एक तो यहाँ पे समझो मैंने आईक्यूआई लीड वाला जो भी है लगा दिया और वो जो भी आईक्यूआई लगाया उसका इमेज से वो रेज पास होगा उसके बाद एक कोई मेटल आएगा, उसके रेज पास हो, उसमें से रेज पास होगा, फिर फिल्म के ऊपर आएगा। तो आईक्यूआई जो है ना वो थोड़ा थोड़ा जाखा दिखने लगेगा। जाखा तो ऐसा बोलेंगे हम लोग, क्या बोलते हैं उसको, जनरली लाइट दिखने लगेगा, लाइट ऐसा मतलब कमजोर सा, ऐसा बोलते हैं ना हम लोग, कमजोर सा महसूस होगा, फजी सा महसूस होगा, ऐसा दिखने लगेगा। तो हमको जनरली RT टेक्नीशियन गलती जानबूझ के क्या करता है, वो फिल्म साइड लगा देता है ताकि यहाँ से रेज आए, सीधा का सीधा वॉल के अंदर क्रॉस होए, फिर सीधा आईक्यूआई के ऊपर पड़े और आईक्यूआई सीधा का सीधा फिल्म के अंदर छप जाए, और हमको बताता भी नहीं वो। हाँ, वो तो ऐसा ही बोलेगा सर मैंने तो सोर्स साइड ही लगाया है सर, लेकिन लगाया घंटा उसने लगाया कहां है, फिल्म साइड में। तो दूसरा रूल्स क्या है, दूसरा रूल्स ये है कि फिल्म साइड में जब आप लगाते हैं तो फिल्म के अंदर एफ लिखना कंपलसरी है, फिल्म के अंदर लीड का एफ लिखना कंपलसरी है। ओके, ये हो गया सिंगल वॉल सिंगल इमेज, ठीक है। दूसरा है, दूसरा है डबल वॉल सिंगल इमेज, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, 24 इंच का पाइप मैं यहां ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है, 24 इंच का पाइप है ये, कितना इंच का है, 24 इंच का, लेकिन वो पाइप ऐसा है आप उसके ना तो अंदर जा सकते हैं ना बाहर निकल सकते हैं, ऐसा कंडीशन वाला पाइप है। समझो 1 किलोमीटर का क्रॉस लाइन कंट्री का पाइपलाइन है, क्रॉस कंट्री का पाइपलाइन है, ऐसा भी होता है ना जनरली। ऐसे बहुत सारे सिचुएशन आएंगे मेरे भाई मार्केट में, तो आप लोग अंदर नहीं जा सकते, आपका सोर्स अंदर नहीं घुस सकता है। तब क्या करने का, तब सोर्स को हमको यहां पे ये जो वॉल है यहां पे टच टच रखना है, यहां पे आपको सोर्स रखना है और यहां से समझो एक्सरे ऐसे ऐसे आएंगे और समझो यहां पे आपने फिल्म चिपकाया हुआ है, जो भी फिल्म यहां पे चिपकाया हुआ है और वहां पे वो इमेज जनरेट करेगा। तो यहां पे उस टाइम पे आप चलो सोर्स अंदर नहीं जा रहा है तो आप क्या घंटा आईक्यूआई अंदर यहां पे आईक्यूआई लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते। उस टाइम पे आपको यहां पे आईक्यूआई यहां पे लगाना चाहिए और अगर यहां पे लगाया है फिल्म साइड तो आपको यहां पे एफ लेटर डालना चाहिए, ये डालना ही है, दिस इज कंपलसरी रूल्स, ठीक है। एफ नंबर तो डालना ही है अगर आपने जो आईक्यूआई है फिल्म साइड लगाया है तो। ओके, दूसरी बात, अभी यहां से आया समझो तो ये कितना यहां से ये, ये डबल वॉल, ये भी वॉल पास होगा, रे एक्सरे जो है वो कितना वॉल पास करेगा, यहां का ये एक रेज वन वॉल पास करेगा, यहां का ये है दूसरा वॉल पास करेगा, इसके लिए डबल वॉल समझ में आ गया। लेकिन एक्सरे का सोर्स जो है वो यहां पे है, एक्सरे हो या गामा हो जो भी हो, सोर्स यहां है, कोबाल्ट 60 यहां पे गामा का वहां पे लगाया हुआ है और ये यहां से ऐसे बहुत सारा ऐसा रेज फेंकेगा तो होगा क्या, इतनों इसको इतना नेग्लेजिएशन के जैसा गिनना है, नेग्लेक्ट मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला ऐसा समझो। तो इमेज जो आएगा ना वो इमेज आएगा यहां से इतना इमेज फिल्म के अंदर छपेगा, मतलब इमेज, इमेज जो है वो सिंगल आएगा, ठीक है। इसके लिए डबल वॉल सिंगल इमेज, ठीक है। इसमें देखो आईक्यूआई आपको इस साइड लगाना पड़ा और यहां पे क्या था, यहां पे आपको आईक्यूआई कंपलसरी इनसाइड में ही लगाना है, मतलब सोर्स एग्जैक्ट उसके फेस के सामने हो ऐसा लगाना है, सोर्स साइड आईक्यूआई लगाना है। पॉसिबल नहीं है तो ही आपको फिल्म साइड लगाना है। जनरली टेक्नीशियन यहाँ पे ही आप हम लोगों को उठा बनाता है, ठीक है, याद रखने का। आगे बढ़ते हैं, डबल वॉल डबल इमेज के बारे में समझ लिया, double wall sorry double wall single image के बारे में समझ लिया। अभी तीसरा है डबल वॉल डबल इमेज। तो लोगों ने देखा होगा एकदम सा इलिप्स खुलता होगा, ऐसा कुछ देखा होगा। समझो मैं आपको ये बोलूं कि यहाँ पे 89 इंच का ये जो पाइप है 89 एमएम से बिलो वाला पाइप है, या उसका डाया जो है वो 89 से बिलो का डाया है, ठीक है, मतलब 2 इंच का पाइप है, 3 इंच का पाइप है, या तो फिर आप ऐसा समझो 1 इंच का पाइप है, उसका RT करना तो सोर्स अंदर घुसेगा, घंटा भी नहीं घुसेगा। समझो हम लोग यहाँ पे आईक्यू वो सोर्स को रखते हैं तो ये डिस्टेंस जो है एकदम छोटा हो जाएगा, क्योंकि उसका 2 इंच है, ये डिस्टेंस एकदम छोटा हो जाएगा। तो हमारा UG is equal to F into small D divide by capital D, तो हम लोगों को कैपिटल डी एकदम स्मॉल होगा तो यूजी जो है हमारा मेंटेन करना मुश्किल हो जाएगा, यूजी जो है वो मेंटेन नहीं हो पाएगा। यूजी कितना रखना चाहिए वो आगे के सेशन में ऑलरेडी कर लिया है, ठीक है, ये जियोमेट्रिक अनशार्पनेस है। यूजी जितना ज्यादा उतना इमेज डबल डबल दिखेगा, याद रखो। इसके लिए जितना हो सके यूजी को जीरो साइड खसेड़ो, मतलब यूजी तभी जीरो बन सकता है, डी को सबसे ज्यादा से ज्यादा लिया जाए हमको सबसे ज्यादा। लेकिन अगर ये 2 इंच के पाइप में हम यहाँ पे घुसा देंगे अगर सोर्स को, तो घंटा होने वाला है, यहाँ से ऐसे ऐसे रह जाएँगे, ये तो डी बहुत छोटा हो गया, बहुत छोटा होने के वजह से यूजी बहुत बड़ा हो गया, तो फिर दारू पीते हैं दारू, तो क्या होगा, हम लोगों को कभी-कभी आदमी डबल डबल दिखता है, पता है ना, वो ऐसा हो जाएगा, फिल्म के अंदर भी सब चीज डबल डबल दिखेगा। तो कहने का मतलब ये है आपको यहाँ पे नहीं लगा सकते। अगर यहाँ लगा दिया होता तो ये सिस्टम बन जाता है, यहाँ पे मैं दिखाया हुआ है ना, ये डबल वॉल सिंगल इमेज बन जाता। लेकिन छोटे इंच के पाइप में 89 एमएम से बिलो का जो पाइप रहता है, डाया का पाइप रहता है, उसमें भाई ये सब चीज पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे चिपकाना पॉसिबल नहीं है। इसके लिए सोर्स को आपको यहाँ पे चिपकाना पड़ेगा, S O U R C source, ठीक है। यहाँ से ऐसे ऐसे रेज आएँगे, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, रेज आएँगे तो समझो यहाँ पे ऐसा आपने कोई फिल्म चिपकाया हुआ है, ये फिल्म है, ठीक है, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं फिल्म, ये फिल्म है। अभी फिल्म के ऊपर रेज आएँगे तो वो इलिप्स प्रॉपरली खुल जाए, इसके लिए सोर्स को थोड़ा टेढ़ा रखना है, तो इलिप्स प्रॉपर खुलेगा और आपको इमेज चकाचक एकदम राउंड टाइप का मिलेगा, एकदम कंगन जैसा मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये भी फायदा मिलेगा। एक मिनट, हाँ, एक साइन सर्टिफिकेट साइन कर लेता हूं, दो सर्टिफिकेट है ना इसका।
VT UT, okay pen. आगे बढ़ते हैं। अभी देखो ये डबल वॉल डबल इमेज इसके लिए है कि मेरे भाई यहाँ पे तीसरा है डबल वॉल डबल इमेज, ये यहाँ पे छोटा सा दो इंच का पाइप है, 89 mm बिलो डाया का पाइप है। यहाँ पे हमने सोर्स रखा, यहाँ से ऐसे रेज आया, यहाँ से ऐसा फिल्म हमने चिपकाया, ये जो है फिल्म, तो इसमें क्या होगा, ये यहाँ से एक वॉल पास करेगा एक्सरे, फिर ये दूसरा वॉल पास करेगा, मतलब इमेज जो है वो डबल वॉल तो हो ही गया, और इमेज जो इसमें आएगा एकदम ऐसा कंगन टाइप का राउंड राउंड में आएगा और डबल इमेज आएगा। इसके लिए उसको बोलते हैं डबल वॉल डबल इमेज। अभी इसमें देखो, इसमें आप आईक्यूआई यहाँ पे लगाना है, ठीक है, सोर्स साइड में आपको सोर्स साइड ही प्रीफर करना है, कुछ भी नहीं पॉसिबल है तो ही आपको फिल्म साइड यहाँ पे आईक्यूआई चिपकाने के लिए आना है, लेकिन यहाँ पे आपको प्रीफर नहीं करना है, याद रखो। लेकिन जानबूझ के टेक्नीशियन क्या करेगा, यहाँ पे ही चिपकाएगा, उसको सेंसिटिविटी मतलब आईक्यूआई जल्दी से अच्छा दिखेगा ना, उसको ज्यादा से ज्यादा उसको डेंसिटी में कम कम पास होना पड़ेगा। यहाँ से जैसे ही रेज आया सीधा यहाँ, अगर यहाँ पे आईक्यूआई लगाया हुआ है तो सीधा फिल्म के ऊपर वो फिर उसका इमेज छप जाएगा, लेकिन यहाँ पे आईक्यूआई होगा तो यहाँ से आएगा, फिर वही आई वही रेज, फिर ये दो वॉल को पास करेंगे, फिर वो इमेज हमारे फिल्म के ऊपर जाएगा, तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो उसी की वजह से टेक्नीशियन को हमको ध्यान रखना है, पकड़ भी लेना है, कभी-कभी नाइट में सर्वेलेंस भी करते रहना है कि वो बराबर कर रहा है कि नहीं कर रहा है। लेकिन घंटप्पा यहाँ पे कौन ऐसा करता है, सऊदी में तो हमने देखा है पीआईडी टू रन घूमता रहता है, टू रन घूमता रहता है, जैसे ही RT क्लोज किया उसने चकड़ी घुमाया क्लोज करने के लिए, तुरंत पहुँच जाता है, भाई तुमने आईक्यूआई कहां लगाया दिखा, वरना कोई ऑप्शन नहीं है, आप लोग कंफ्यूज हो जाएँगे। तो वही एक ज्यादातर एकदम कारगर ऑप्शन है। ओके, अभी हम लोग यहाँ पे नहीं थे, हम लोग थे आईक्यूआई कौन सा कैसे लगाने का, ठीक है। अभी समझो मेरे पास ये चार सेट में बोला A B C and D, चार सेट है। अभी मेरा 12 एमएम थिकनेस है, समझो एग्जांपल के तौर पे मेरे पास 12 एमएम थिकनेस का मुझे लॉन्ग सिम का RT करना है, तो मुझे सोर्स साइड मैंने आईक्यूआई लगाया है। अभी आपको पता चल गया source side IQI, film side IQI. देखो सिंपल 12 एमएम का थिकनेस है तो इसमें आएगा, इसमें इसमें आएगा, तो ये सेवन नंबर का आपको आईक्यूआई कंपलसरी दिखना ही चाहिए, this is the rules. Seven number का आईक्यूआई दिखेगा, सेवन नंबर का वायर टाइप आपको दिखेगा, तब आपको प्रॉब्लम नहीं है। अभी मैं ये बोलूं कि यहाँ पे सेवन नंबर जो है वो इसमें आता है, राइट, ये सेट बी में आता है सेवन नंबर। अभी सेवन नंबर दिखना ही चाहिए कंपलसरी। इसका मतलब देखो ये ग्यारह जो है वो ज्यादा थिकनेस वाला है, देखो one two three four five six ऐसे जाएँगे, फिर six seven eight nine ten ऐसे जाएँगे जाएँगे, तो देखो ये सबसे सेट ए में सबसे मोटा थिकनेस वाला, सबसे मोटा थिकनेस वाला सिक्स नंबर है, उससे कम थिकनेस वाला पांच, इसके कम थिकनेस चार, इसके कम थिकनेस तीन, इसके कम थिकनेस दो, इसके कम थिकनेस वन, तो ऐसे आप जाते जाएँगे वैसे थिकनेस कम होता जाएगा। नीचे से आप ऊपर जाएंगे तो थिकनेस कम होता जाएगा, तो नीचे वाले का थिकनेस सबसे ज्यादा रहेगा। याद रखो, जो नीचे वाले का थिकनेस है सबसे ज्यादा रहेगा। दूसरा मैं यहां पे दिखाता हूं, यहां पे जो नंबर का ज्यादा थिकनेस है वही दिखाया जाता है। तो सेट ए वायर जो है वो मैं यहां पे आपको दिखाता हूं। देखो ये set A A wire type I Q I है, ठीक है। अभी देखो यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे छह नंबर लिखा है। छह नंबर का मतलब ये होता है कि सबसे मोटा थिकनेस, लार्जेस्ट वायर थिकनेस। तो A S T M A one A है, ये वन ए। अभी ये जो है वो सेट ए है। अगर यहाँ पे बी है तो सेट बी है, यहाँ सेट सी, सेट डी, ये सभी जगह पे वायर का नंबरिंग सिस्टम किया गया है। यहाँ पे भी सेट बी, सेट बी में सबसे ज्यादा थिकनेस वाला ग्यारह है, सेट सी में ज्यादा थिकनेस वाला सोलह है, सेट डी में ज्यादा थिकनेस वाला क्या है, इक्कीस है, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे देखो ये ऐसे आगे देखो, इसमें सेट ए की बात करते हैं तो सबसे मोटा थिकनेस छह है, सेट बी में सबसे मोटा थिकनेस ग्यारह है, सेट सी में सबसे मोटा थिकनेस सोलह है, सेट डी में सबसे मोटा थिकनेस इक्कीस है। तो आशा करता हूं ये बात आपको समझ में आया होगा। अभी बात करते हैं हमारा बारह एम एम थिकनेस का। बारह एम एम थिकनेस का मुझे लॉन्ग सिम हो रहा है, सक्सीम हो, मुझे उसका कौन सा आईक्यूआई लगाना है। तो पहले तो आप लोग ये देख लीजिए कि कौन सा आईक्यूआई मुझे कौन सा वायर दिखना चाहिए, सेवन नंबर का वायर दिखना चाहिए, ठीक है। तो अभी देखो ये यहां पे सेवन नंबर का वायर इसमें आता है, राइट, इसमें आता है, मतलब एक दो तीन चार और पांच, टोटल पांच वायर दिखने चाहिए जब आप आईक्यूआई चेक करते हैं, जब RT Film चेक करते हैं तब। अभी मैं आपको ये बोलूं कि यहां पे एक दिखा देता हूं आपको, तब कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। ये वन सी आया, ये वन बी आया, ये वन सी आया। देखो यहाँ पे ए एक है, दो है, तीन है, चार है, दिख नहीं रहा है शायद आपको। तो टोटल ऐसे छह वायर होंगे, तो ग्यारह, उसके बाद ये दस, इसके बाद ये नौ, ये आठ और सात। तो ये पूरा का पूरा इतना वायर आपको दिखना चाहिए, ये लास्ट वाला नहीं दिखेगा तो चलेगा, ठीक है। ऐसा अभी मैं आपको ये बोलूं कि यहां पे थिकनेस समझो आपने सोर्स साइड नहीं लगाया है, आपने लगाया है फिल्म साइड, ठीक है, आपने फिल्म साइड लगाया है ये आईक्यूआई, तो आपका बी सेट का फिल्म साइड तो छह नंबर का वायर दिखना चाहिए। इसका मतलब कि सेट बी अगर आपने यूज किया है तो पूरा का पूरा छह का छह वायर, मतलब छह वायर होते हैं ना सेट बी में, छह सात आठ नौ दस ग्यारह, तो मतलब पूरा का पूरा वायर दिखना चाहिए। अभी दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं। चलो कोई यहां पे बोल सकता है मेरे पास पचास नहीं अस्सी एम एम थिकनेस है। चलो अस्सी एम एम थिकनेस किसमें आएगा? अस्सी एम एम इसमें आएगा, 63 एम एम थ्रू 101.6 एम एम में आएगा। देखो ये है आईक्यूआई कैसे सिलेक्ट करते हैं उसका टेबल है। यहाँ पे minimum single wall material thickness का रेंज आप कौन सा ले रहे हैं वो है। अगर आपने आईक्यूआई सोर्स साइड लगाया है तो मिनिमम एसेंशियल वायर कौन सा दिखना चाहिए वो लाइन है। अगर आपने फिल्म साइड आईक्यूआई लगाया है तो वायर टाइप आईक्यूआई में कौन सा मिनिमम दिखना चाहिए वो लाइन है। समझो आपका 80 एम एम थिकनेस है, चैट बॉक्स में प्लीज आप डालिए कौन सा वायर आपको दिखना चाहिए अगर मैं सोर्स साइड से लगाएगा तो। तो इसका लाइन आता है ये, तो मतलब तेरह नंबर का वायर दिखना चाहिए, राइट। तेरह नंबर का वायर दिखना चाहिए। तो मुझे ये बोलो, तेरह नंबर का वायर पहले आता है सेट सी में, तो हम लोगों को तो वन सेट सी वाला यूज करना पड़ेगा। उसमें तेरह नंबर का वायर यहाँ पे कंपलसरी दिखना चाहिए। ये सेट सी में तेरह नंबर यहाँ पे आता है, मतलब एक दो तीन चार मिनिमम आपकी RT Film के अंदर चार वायर दिखने चाहिए, तभी जाके आपका RT Film का सेंसिटिविटी टू परसेंट माना जाएगा। इसका मतलब आप ऐसा भी कर सकते हो कि आपका RT Film के अंदर ये तेरह नंबर है, उसका थिकनेस अगर एमएम में 1.27 एमएम है, आईक्यूआई जो वायर है, वायर उसका थिकनेस है 1.27 mm थिकनेस, वो तेरह नंबर का आपको दिख गया। तो अगर दिखा 1.27 mm तो 1.26 mm का डिसकंटिन्यूटी आपको नहीं दिखेगा। 1.27 से ज्यादा जो लेंथ सॉरी थिकनेस का डिसकंटिन्यूटी होगा वही दिखेगा। तो यहाँ पे मैंने 12 नंबर की बात की थी, तो 7 नंबर का वायर था, तो उसमें जनरली ये point zero zero point thirty three M M thickness से बिलो थिकनेस का कोई भी डिसकंटिन्यूटी या पोरोसिटी होगा तो आपको घंटप्पा भी नहीं दिखने वाला। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये एसेंशियल वायर है, सब शायद दिख जाए। देखो ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, शायद ऐसा भी हो आपको सेवन नंबर का वायर बोला गया है लेकिन छह नंबर का भी दिख रहा है, तो छह नंबर का दिख रहा है तो इसका मतलब RT Film का सेंसिटिविटी बहुत अच्छा है। देखो हम लोग अभी RT Film को एक्सेप्ट रिजेक्ट कर रहे हैं, हम लोग डिसकंटिन्यूटी को एक्सेप्ट रिजेक्ट नहीं कर रहे हैं, हम लोग इंटरप्रिटेशन अभी नहीं कर रहे हैं डिसकंटिन्यूटी का। अभी हम लोग RT Film बराबर धोया हुआ है, RT Film का अंदर पे प्रॉपरली धोया है, या एजीबीआर का जो फिल्म है वो प्रॉपर क्वालिटी का यूज किया है कि नहीं किया है, RT Film में सेंसिटिविटी टू परसेंट बराबर है कि नहीं है, वही बात आपको समझ में आया होगा। ये वन नंबर है, यहाँ पे उसका ये थिकनेस है वायर का, two number point one thickness, three number point one three thickness, four number point one six thickness, five number का पॉइंट टू थिकनेस, सिक्स नंबर का जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव में। तो काउंस में जो दिया गया है वो एमएम में थिकनेस दिया गया है, बाहर इंच में है तो और कोई नया कोई रॉकेट नहीं है, इंच को एमएम में कन्वर्ट करो तो हो जाएगा।
तो ये बोलूं मेरे पास डेढ़ सौ एम एम थिकनेस है, कितना, डेढ़ सौ एम एम, लास्ट एग्जांपल, ठीक है, डेढ़ सौ एम एम थिकनेस है, तो ये डेढ़ सौ एम एम मेरे इसमें आएगा, मतलब मुझे आईक्यूआई में चौदह नंबर का वायर दिखना चाहिए, चौदह नंबर का आई जो दिखना चाहिए, तो वो किसमें आता है, वो सेट सी में आता है। सेट सी में अगर चौदह नंबर का आएगा तो इसका मतलब मुझे नीचे से पहला सबसे मोटा वाला वायर पहले दिखेगा, तो सोलह नंबर का दिखेगा, पंद्रह नंबर का दिखेगा, और चौदह नंबर का भी वायर अगर दिख गया तो वेल एंड गुड, वो फिल्म का सेंसिटिविटी ओके है। इसका मतलब आपको यह भी समझना है कि 1.6 एम एम वो चौदह एम एम का थिकनेस था, चौदह एम एम वायर का थिकनेस था, तो 1.6 एम एम से बिलो डिसकंटिन्यूटी, बिलो थिकनेस का कोई भी डिसकंटिन्यूटी होगा हमको घंटा भी नहीं दिखेगा, और इसके ऊपर का डिसकंटिन्यूटी है उसके थिकनेस से 1.6 एम एम थिकनेस से ज्यादा थिकनेस वाला डिसकंटिन्यूटी वो दिखेगा। और ऐसा ना हो कि आप ऐसा नहीं समझने का, ऐसा क्या उठा बना रहे, चौदह नंबर का मुझे बोला गया है लेकिन मुझे बारह नंबर का वायर तक भी दिख रहा है, तो this is well and good, ये, ये कोई नया रॉकेट नहीं है, ये this is well and good, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगर बारह नंबर का दिखा तो इसका मतलब ये भी समझना है आपको 1.02 एम एम थिकनेस से बिलो थिकनेस हमको नहीं दिखेगा, उससे अबव थिकनेस होगा वो दिखेगा। चलो अभी ये चौदह नंबर में बोला, लेकिन उसी ने सोर्स साइड लगाया था तो, लेकिन वही चौदह नंबर की जगह तेरह नंबर दिखना चाहिए अगर फिल्म साइड लगाया है तो। इसका मतलब ये हुआ कि आप फिल्म साइड लगाएँगे तो और स्ट्रिंज हो गया, और सेंसिटिविटी स्ट्रिंज हो गया। क्यों? क्योंकि उसको मैं अभी आपको समझाया ना, यहाँ पे कहां पे, यहां पे समझा है ना, समझो आईक्यूआई में यहां पे लगाता हूं फिल्म साइड में, तो फिल्म साइड में तो टेंशन नहीं होगा, यहां से जैसे ही एक्सरे आया और ये आईक्यूआई के ऊपर पड़ा और सीधा फिल्म के ऊपर उसका Penetration कर देगा तो मजा आ जाएगा, तो उसको तो लाइफ झिंगा लाला जैसा हो जाएगा। टेक्नीशियन को, टेक्नीशियन को अगर थोड़ा भी धोने में भी गलती करेगा तो भी अगर थोड़ा बहुत चलने वाला लायक है तो फिर वो यहाँ पे आईक्यूआई जो है फिल्म साइड लगाया हुआ है और हमको क्या बोलेगा, हमको बोल साहब मैंने तो आईक्यूआई जो है ना वो सोर्स साइड ही लगाया है साहब, हमने गलती नहीं किया, घंटा गलती नहीं किया है, उसने यहाँ पे फिल्म साइड जानबूझ के लगा दिया है और एफ भी नहीं डालता है। अगर एफ नहीं डालता है तो इसका मतलब सोर्स साइड हो गया, हमको उठा बनाएगा वो, तो ऐसा होने का चांसेस है, तो आपको सतर्क रहना जरूरी है। आगे बढ़ते हैं अभी, तो देखो अभी समझो यहां पे लगाया, अंदर में लगाया, तो बाहर लगाया तो चौदह एम एम का, चौदह नंबर का वायर दिखना चाहिए, अंदर लगाया तो तेरह नंबर का वायर दिखना चाहिए। अभी देखो तेरह नंबर का थिकनेस और कम है, देखो 1.27, मतलब स्ट्रिंज होता जाएगा। जैसे ही आप फिल्म साइड लगाओगे तो जो आपका सेंसिटिविटी है थोड़ा स्ट्रिंज बनेगा, उसी की वजह से आपको ऐसा ही प्रिफर करना है कि सोर्स साइड वो आईक्यूआई लगाए। चलो ये बात हो गया वायर टाइप आईक्यूआई का, set A, set B, set C वगैरह सब चीज का, ठीक है। अभी हम लोग वापस हमारे ओरिजिनल पोजीशन में आ जाते हैं। कहां थे हम लोग? यहां पे।
देखो ये determine the thickness and thickness range of the material to be examined, कौन सा थिकनेस रेंज में कौन सा IQI wire type IQI use करना है वो समझ में आ गया। पाँच लोग ओके कर देंगे तो मैं आगे बढ़ेगा, अदरवाइज ये पॉइंट वापस समझाएगा। ये पॉइंट मैं बोल रहा हूं, डिटरमाइन द थिकनेस और thickness range of the material to be examined, कौन सा थिकनेस का रेंज का आपको आईक्यूआई सिलेक्ट करना है वो वहां पे ऑलरेडी टेबल दिया गया है। ये जो टेबल है उसको आपको फॉलो करना है। ये एसएमई का टेबल है, ये टेबल को प्रिंट मार के आपके RT रूम में जनरली बहुत सारे लोगों ने चिपकाया ही रहता है। यहाँ पे जनरली कुछ नहीं है, यहाँ पे थिकनेस का पूरा का पूरा रेंज दिया गया है, कौन सा वायर किस में दिखने चाहिए वो सब चीज लिखा गया है, नया कोई रॉकेट नहीं है। बाकी तो आपके पास है ही सेट एबीसीडी ऐसा वायर है ही, ठीक है, वो कौन सा यूज करना है वो तो आपको पता ही है। ओके my गॉड, तीन तीन छह सात आठ नौ दस बारह लोगों ने ओके कर दिया। अभी आगे बढ़ते हैं, चलो देखो सबसे पहले हम लोग आईक्यूआई कैसे बनते हैं वहां से स्टार्ट करते हैं। ये आईक्यूआई है ऐसा, ये देखो क्या लिखा है, विनाइल प्लास्टिक, विनाइल प्लास्टिक, उसका थिकनेस जो है zero one point fifty two M M. ये जो प्लास्टिक है इसके प्लास्टिक के अंदर बांध के रखना पड़ेगा। अगर प्लास्टिक के अंदर लेमिनेशन करके नहीं रखा तो कांड क्या होगा, अरे भाई ये वायर है ना, ये एक दो तीन चार पांच, उसको रखेंगे कैसे, उसको कोई तो थोप के रखना चाहिए, कोई तो पकड़ के रखना चाहिए। तो ये प्लास्टिक है वो यूज करना है आपको, लेमिनेशन जैसा होता है, नया कोई रॉकेट नहीं है, लोगों ने देखा होगा तो वेल एंड गुड। आगे बढ़ते हैं। तो ये जो है ये प्लास्टिक है, लेकिन प्लास्टिक का थिकनेस भी क्लियरली कोड में मेंशन किया है, उससे ज्यादा देखो 5.52 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, मैक्सिमम लिखा है, मैक्सिमम उससे ज्यादा, उससे कम होगा तो वेल नो प्रॉब्लम, पर उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये प्लास्टिक का, ये प्लास्टिक का थिकनेस देखो कोड बहुत एक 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 चीज डेप्थ में बोलता है। ओके, ये एएसटीएम भाई साहब जो यहाँ पे लिखा हुआ है बड़ा सा अक्षर में, वो है लीड लेटर है, लीड का लेटर है। जो लोग ऑफलाइन आते थे उसको तो मैं दिखाया ही है लीड लेटर कैसा होता है, जनरल सिंपल चीज होता है, नया कोई रॉकेट नहीं है। लेकिन वो लीड का थिकनेस जो है वो 6.35 मिनिमम लिखा है। क्या लिखा है? मिनिमम उतना चाहिए, मिनिमम उतना चाहिए, मैक्सिमम नो प्रॉब्लम, लेकिन मिनिमम आपको 6.35, 35 चाहिए, ठीक है। अभी 6.34 चलेगा कि नहीं चलेगा? 6 एम एम का हमारा एएसटीएम लिखा हुआ है, थिकनेस 6 एम एम है, तो चलेगा कि नहीं चलेगा? कोई चैट बॉक्स में बोल सकता है? मेरा लीड लेटर यहां पे कोड ऐसा बोलता है मिनिमम 6.35 तक एक्सेप्ट है। तो मेरा अभी यहां पे 6 एम एम का थिकनेस वाला मैं लीड यूज करूं तो चलेगा कि नहीं चलेगा? नहीं, नहीं चलेगा, ठीक है, ये नहीं चलेगा। आगे बढ़ते हैं, मैक्सिमम आप यूज कर सकते हैं, मिनिमम नहीं। तो एएसटीएम है वो लीड है, उसका थिकनेस 6.35 है। ये पोली, आ, विनाइल प्लास्टिक है, उसका थिकनेस 1.55 है, 52 mm है, वो भी चलेगा, उससे मतलब वो मैक्सिमम है, उससे मिनिमम आगे नहीं कर सकते, मैक्सिमम लिमिट दिया गया है, मिनिमम रख सकते हैं, मैक्सिमम नहीं जा सकते हैं। दूसरी बात, दूसरी बात, अभी ये जो आईक्यूआई है यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है मेरे भाई, ये आईक्यूआई के बीच में डिस्टेंस कितना होना चाहिए, तो ये भाई ये आईक्यूआई के बीच में 5.08 mm का डिस्टेंस होना चाहिए, और नॉट मोर देन, क्या लिखा है, नॉट मोर देन, इससे ज्यादा डिस्टेंस नहीं होना चाहिए, कम होगा तो चलेगा लेकिन उससे ज्यादा डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। क्या लिखा है, दो वायर के बीच में डिस्टेंस, ये बहुत सारा डेप्थ में है भाई, अभी तो मैं इसका डिजाइन के ऊपर जाएगा, ठीक है, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। ये जो है हमारा, ये वन नंबर है, वो ए नंबर है, वो ए नंबर है सेट आइडेंटिफिकेशन नंबर, मतलब ए सेट यूज किया, बी सेट यूज किया, सी सेट यूज किया कि डी सेट यूज किया। अगर ए सेट यूज किया तो यहां पे ए लिखा है, बी सेट यूज किया तो वहां पे बी लिखा है, सी सेट यूज किया है तो वहां पे सी लिखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये सिक्स नंबर है, वो सबसे मोटा, जो ए सेट में सबसे मोटा कौन है, सिक्स नंबर, बी सेट में सबसे मोटा कौन है, ग्यारह नंबर, सी सेट में सबसे मोटा कौन है, सोलह नंबर, और डी सेट में सबसे मोटा कौन है, ट्वेंटी वन नंबर। तो ये नंबरिंग सिस्टम यहां पे सबसे मोटा है, उसी का नंबरिंग सिस्टम है। ये वायर सिक्स वायर आईक्यूआई स्पेसिंग है, ये आईक्यूआई स्पेसिंग 5.05 से नॉट मोर देन 5.08 mm से ज्यादा नहीं होना। ओके, अभी ये आईक्यूआई का लंबाई कितना होना चाहिए, ये आईक्यूआई का लंबाई मेरे भाई ये लिखा है मिनिमम, क्या लिखा, लेंथ मिनिमम लिखा है, मिनिमम उसका 25.4 होना चाहिए। तो 25 चलेगा कि नहीं चलेगा, कोई बोल सकता है 25 चलेगा कि नहीं चलेगा? नो, नहीं चलेगा, यस नहीं चलेगा, वेरी गुड, बहुत सारे लोगों ने आंसर दे दिया है, नहीं चलेगा, 25 नहीं चलेगा, उसका मिनिमम जो लेंथ है 25.4 से ज्यादा होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अभी ये नंबर भी हमने समझ लिया, ये समझ लिया, ये समझ लिया, ये समझ लिया, ये सब समझ लिया। रही बात इसकी, ये है मटेरियल ग्रुप नंबर है, ऐसे टोटल छह ग्रुप नंबर है, सॉरी सॉरी एट ग्रुप नंबर है। एट ग्रुप नंबर में zero one zero two zero three ये लाइट के लिए है, लाइट एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी के हिसाब से, और वन और है one two three four and five, तो पांच ए और तीन ए, तो कितना हो गया टोटल आठ ग्रुप है। तो यहां पे कभी वन नंबर भी हो सकता है, कभी टू नंबर हो सकता है, कभी थ्री नंबर हो सकता है, कभी फाइव नंबर या कभी six, sorry not six, five, उसके बाद जीरो वन भी हो सकता है, जीरो टू हो सकता है, जीरो थ्री भी हो सकता है। अभी इसका मैं पूरा डिटेल में एक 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 पॉइंट समझाता हूं, ठीक है।
देखो ये जो है यहाँ पे मटेरियल ग्रुप सिस्टम है, ठीक है। अभी मटेरियल ग्रुप सिस्टम, तो मैं ऐसा बोलूं कि ये आईक्यूआई जो है वन ए वाला, मैं वो, अ, निकल बेस एलॉय में या एल्यूमिनियम में यूज कर सकता हूं? नहीं, नहीं, ये नहीं कर सकता है मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं, material group number general, general क्या है उसमें? Material have been designated eight group based on their radiographic absorption characteristic. Radiographic absorption capacity के हिसाब से कुछ मटेरियल ऐसे हैं, लीड जैसा मटेरियल है मेरे भाई, वो तो एक्सरे को पूरा फुल पूरा का पूरा एब्जॉर्ब कर लेता है, पूरा का तो ऐसा नहीं बोलेंगे, लेकिन बहुत सारा एब्जॉर्प्शन, उसका कैपेसिटी ज्यादा है एब्जॉर्प्शन का। एब्जॉर्प्शन Penetration चैप्टर नंबर टू, उसमें मैं पूरा डिटेल में डिस्कस किया है कि रेडियोग्राफी जो है हमारा पूरा का पूरा एब्जॉर्प्शन Penetration प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है। तो एब्जॉर्प्शन मुझे नहीं बोलने का, अभी मुझे एब्जॉर्प्शन समझाना नहीं है, वरना एक घंटा उसमें चला जाएगा। मेरा कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे material group has been design, आठ ग्रुप है उसके, आठ कितने, एट ग्रुप, एक एक ग्रुप का पूरा डिस्कस करते हैं। Based on their radiographic absorption के हिसाब से उसका ग्रुपिंग सिस्टम किया गया है। Group zero three, zero two, zero one light metal and group one two five heavy metal. देखो zero three, zero two and zero one, उसमें एब्जॉर्प्शन थोड़ा कम है और एकदम हल्का मेटल है, जैसे एल्यूमिनियम है वो एकदम हल्का है, ठीक है। तो उसी की वजह से वो सब चीज का ग्रुपिंग सिस्टम zero three, zero two, zero one है, वो उसको लाइट मेटल ग्रुपिंग सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Light metal. अगर वेट, जिसका वेट ज्यादा है तो उसको हैवी मेटल बोलते हैं, वो ग्रुप है वन से लेके पांच का है, ठीक है। लाइट मेटल ग्रुप महंगे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, टिटेनियम है, एकदम हल्का है तो मैग्नीशियम है, उसको जीरो थ्री, अगर मैग्नीशियम में आईक्यूआई यूज करना है वो तो जीरो थ्री लिखा होगा, अगर मुझे एल्यूमिनियम में करना है यूज तो जीरो टू लिखा होगा, टिटेनियम में जीरो वन लिखा होगा। तो सभी में इसका मतलब ये हुआ वन ए लिखा वाला मेरा आईक्यूआई है वो मैं मैग्नीशियम में यूज कर सकता हूं, घंटा भी नहीं कर सकता, क्योंकि उसका आईक्यूआई जो वायर है, वायर का मटेरियल है वो अलग है, उसका ग्रुपिंग सिस्टम अलग है, उसका ग्रुप सिस्टम वन था, उसी की वजह से उसको यूज वहां पे कार्बन स्टील स्टेनलेस स्टील में किया गया था, वो एल्यूमिनियम में, मैग्नीशियम में और टिटेनियम में नहीं यूज कर सकते। अभी जीरो वन है यहाँ पे, वन नहीं है, ठीक है, जीरो वन है तो टिटेनियम है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Light metal group magnesium, aluminium, titanium are identify zero two and zero three, zero two and zero one respectively for their predominant allowing consistent, मतलब उसका जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है उसके हिसाब से ये ग्रुपिंग सिस्टम किया गया है। तो material are listed in order to increase the radiation absorption. अभी देखो ये मैग्नीशियम में थोड़ा ज्यादा एब्जॉर्प्शन होगा, उससे थोड़ा कम किसमें होगा? सॉरी, मैग्नीशियम में ज्यादा एब्जॉर्प्शन होगा, उससे थोड़ा ज्यादा एल्यूमिनियम, उससे ज्यादा टिटेनियम में। तो यहाँ पे in order to increasing the radiation absorption, radiation absorption ये तीनों में से देखो लेवल 3 जब आप एग्जाम देने जाएँगे ना तब आपको पूछा जाएगा मैग्नीशियम ज्यादा एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है, एल्यूमिनियम का ज्यादा एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है कि टिटेनियम का ज्यादा एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है। ओके, मैं मानता हूँ कि एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी तीनों का कम है, लेकिन उसको लाइट मेटल के हिसाब से, बाकी मैं स्टेनलेस स्टील उसके सामने रख दूँ तो, मैं इसके सामने लीड रख दूँ तो, तो इसका मतलब किसी ने सही आंसर दिया है, टिटेनियम जो है, टिटेनियम है उसका एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम से ज्यादा है। चलो ये बात समझ में आ गई, लाइट मेटल का zero three zero two zero one समझ में आ गया। अभी बात करते हैं तो heavy metal group. Heavy metal group कौन कौन से है? तो के steel, copper base, nickel base, kinder alloy, kind, kinder alloy are identify 1 through 5। 1, एक से 5 में उसका आइडेंटिफिकेशन किया जाता है। तो material increase the radiation absorption with increase the numbering designation. जैसे जैसे इंक्रीज होता जाएगा वैसे वैसे उसका जो रेडिएशन एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है वो भी बढ़ता जाएगा। मटेरियल ग्रुप की बात करते हैं, मटेरियल ग्रुप जीरो वन की बात करते हैं, मतलब ये मैग्नीशियम नहीं, सॉरी, ये टिटेनियम की बात कर रहे हैं, ठीक है, titanium. Image quality indicator shall be made of titanium और titanium shall be predominant allowing consistent. देखो एक मिनट, हाँ, थोड़ा पानी पी लेता हूं। ओके, ग्रुप 1 जो है image quality indicator shall be made titanium और टिटेनियम। देखो ये ग्रुप 1 का आईक्यूआई जो है ना, आईक्यूआई वो किससे बनाया हुआ है? टिटेनियम से बनाया हुआ है, या तो titanium shall be predominant allowing consistent, मतलब जो प्रबल जिसका ये उसके साथ कंपैरिजन ज्यादा है वैसा, ये टिटेनियम से बनाया हुआ है वैसा, ठीक है, सर्वाधिक सबसे ज्यादा उसका जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी रहेगा उसके हिसाब से, टिटेनियम का ग्रुप का सिस्टम के हिसाब से, टिटेनियम जैसा एब्जॉर्ब करता है वैसा कोई मटेरियल का, या तो टिटेनियम जैसा ही, या तो खुद टिटेनियम का ही वायर हो, ठीक है, ऐसा।
Okay, use all alloy of which titanium is predominant alloying consistent. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मटेरियल जीरो टू है, मटेरियल ग्रुप जीरो टू है, तो image quality indicator IQI shall be aluminium और aluminium shall be predominant alloying and consistent. Use all alloy shall be aluminium and predominant alloying consistent. मतलब इसमें एल्यूमिनियम का बनाया होगा या एल्यूमिनियम बेस जैसा उसका एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी वैसा मटेरियल का बनाया होगा। Okay, material group three image quality indicator shall be image magnesium and magnesium shall be predominant alloying consistent उसका बनाया होगा, या use on all alloy which magnesium is the predominant alloying consistent. Okay, अभी हमारा आता है वन नंबर। ठीक है, वन नंबर की बात आती है, क्योंकि हम लोग तो ज्यादातर हमने तो क्या देखा है भाई one A one B one C one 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 D ऐसा ही हमने ज्यादातर देखा है। तो वन जो है image quality indicator shall be made carbon steel का हो सकता है या तो type three hundred series of stainless steel का भी बना हो सकता है। देखो भाई समझो बात, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, कार्बन स्टील का भी बना हो सकता है, हम लोग जो यूज करते हैं कार्बन स्टील स्टेनलेस स्टील में उसकी बात कर रहे हैं, तो कार्बन स्टील का भी बना हो सकता है, उसको अदरवाइज तीन सौ सीरीज का स्टेनलेस स्टील का भी बना हो सकता है। ठीक है, अभी बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं, सर मेरे पास कार्बन स्टील का आईक्यूआई है, वो मैं स्टेनलेस स्टील में यूज कर सकता हूं? यस, उसमें ग्रुप नंबर वन है तो वो ग्रुप नंबर वन में ही कार्बन स्टील आता है, ग्रुप नंबर वन में ही स्टेनलेस स्टील थ्री हंड्रेड का सीरीज आता है, तो वो आईक्यूआई कार्बन स्टील में भले यूज किया, वो स्टेनलेस स्टील में भी आपको यूज करना है, क्योंकि यहाँ पे कोड अलाउ करता है। सिंपल बात। आगे बढ़ते हैं, use the all carbon steel, low alloy steel, stainless steel, magnesium nickel alloy bronze, superstone, वो सभी में हम लोग ये आईक्यूआई यूज कर सकते हैं। कैसा बनाया हुआ? कार्बन स्टील का आईक्यूआई बनाया हुआ है या तो फिर थ्री हंड्रेड सीरीज स्टेनलेस स्टील का आईक्यूआई है, वो दोनों, दोनों में से या कोई एक या तो दोनों, जो भी आप समझो, वो आईक्यूआई हम लोग कार्बन स्टील में भी यूज कर सकते हैं, लो अलॉय स्टील में भी यूज कर सकते हैं, स्टेनलेस स्टील में भी यूज कर सकते हैं, मैग्ने manganese, nickel, aluminium, bronze, superstone, superstone में भी यूज कर सकते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे ऐसा है कि मैं manganese, nickel, aluminium, bronze, superstone में यूज कर सकता हूं ये आईक्यूआई, आईक्यूआई तो यस, वो ग्रुप वन में ही आते हैं, उसका एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी नियरर सेम ही है, उसी की वजह से उसको भी कर सकते हैं। ग्रुप टू की बात करते हैं, image quality indicator shall be made aluminium bronze alloy six twenty three specification B one five zero M और इक्विवेलेंट, उसका आईक्यूआई बनाया हुआ है। समझो आप ऐसा समझो कि एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज का आईक्यूआई बनाया हुआ है और वो जब है निकल बेस अलॉय ब्रॉन्ज, वो सब चीज में इक्विवेलेंट जो है उसका, या एल्यूमिनियम और उसके ब्रॉन्ज और ऑल निकल, निकल एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज सभी में वो आईक्यूआई ग्रुप टू वाला यूज कर सकते हैं। तो ग्रुप टू वाला आईक्यूआई है वो कार्बन स्टील में यूज नहीं कर सकते, ग्रुप टू वाला है स्टेनलेस स्टील में नहीं यूज कर सकते। ग्रुप टू है क्या, तो यहाँ पे लिखा हुआ एक सिस्टम है, ये जो है ना वन वन, ये मैं समझा रहा हूं, ये, ये मैं समझा रहा हूं, मटेरियल ग्रेड नंबर है, मटेरियल ग्रेड नंबर है। यहाँ पे शायद जीरो वन हो सकता है, जीरो टू हो सकता है, जीरो थ्री हो सकता है, one two three four and five, इसमें से कोई भी हो सकता है, ठीक है। अभी हम वन है, इसका मतलब वो कार्बन स्टील वाला है, ऐसा हमको समझना है। स्टेनलेस स्टील का भी वो बना हो सकता है, ऐसा हमको समझना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ग्रुप मटेरियल ग्रुप थ्री। तो indicate IQI shall be made nickel and chrome iron alloy. किसका बनाया हुआ होगा वो IQI? Nickel chrome iron alloy का बनाया हुआ होगा। And use on the nickel chrome alloy and 18% nickel maraging steel, ठीक है, उसमें ओके। ये मटेरियल ग्रुप फोर क्या है? ग्रुप फोर जो है वो बनाया हुआ है मेरे भाई 70 टू 30 निकल कॉपर अलॉय का बनाया हुआ है, मोनल मटेरियल का, तो ये डुप्लेक्स जैसा ही हो गया, ठीक है। और कॉपर निकल अलॉय में ये सब चीज का या उसके इक्विवेलेंट है, उसमें हम लोग यूज कर सकते हैं। ग्रुप फाइव जो है एक ओके, इसका पहले ग्रुप फोर का बोल देते हैं, nickel copper, all nickel copper alloy series, copper nickel alloy series and all bronze. और ग्रुप फोर जो है including the lead, leaded bronze sin, leaded bronze increase the attenuation with increasing in lead content, and this word will be equivalent to the using the lower group IQI. तो ये यहाँ पे इतने सारे चीज का हम लोग IQI use कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं क्या समझा रहे हैं बहनचोद, ये सब क्या जरूरत क्या है भाई। जब लेवल थ्री का एग्जाम देने जाओगे ना तो ये सब चीज आपको एकदम डेप्थ में समझना पड़ेगा। जब आप कोई एल्यूमिनियम का आप RT करने जाओगे ना तब ये सब चीज आपको याद आएगा। जब आप डुप्लेक्स का RT करने जाओगे ना तब कौन सा IQI सीधा कार्बन स्टील का घुसा देंगे, फिर वो रिजेक्ट हो जाएगा और बड़ा बम्बू फूट जाएगा और जॉब तो साइड पे चला गया होगा। ऐसा भी हो सकता है, बहुत सारे लोग ऐसा होता है, RT हो गया है, सब इंटरनली, इंटरनली एक्सेप्ट कर लिया गया है, जॉब चला गया है साइड पे, और यहाँ पे अभी टीपीआई का विटनेस बाकी था, मतलब वो तो ऐसे ही हमने वो किया ना, कॉन्फिडेंस के ऊपर भेज दिया गया है। फिर हम जब टीपीआई RT देखने आता है, डुप्लेक्स में भाई साहब ने यूज कर लिया है, वन नंबर का ग्रुपिंग सिस्टम यूज कर लिया है, वो आई के वहां पे यूज कर लिया, फिर पूरा का पूरा लॉन्ग सिम का वापस साइड पे RT करने के लिए भेजना पड़ता है, फिर बैक चार्ज आता है। समझे बात? ये सब चीज इंडिया में तो बहुत सारी जगह हम लोग मिस्टेक करते हैं, तो गल्फ कंट्री में तो ये सब चीज लोगों को मुंह पे रट्टा होता है, आरटीएफआई वाले को, RT वाले को, वहां पे तो स्पेशल टीमें बैठी हुई है, तो सब चीज। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे टीमें नहीं बैठी है, यहाँ पे भी टीमें बैठी है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, Knowledge नहीं होने के चक्कर में ये सब चीज कांड हो जाता है। पूरा का पूरा जॉब एक करोड़ का, समझो हमने पचास करोड़ का जॉब बनाया और पेनल्टी आएगा चालीस करोड़ का। क्यों?
एक जाटू जैसा एक आईक्यूआई का सिस्टम की गलती की वजह से। आईक्यूआई कौन सा यूज करना है वो पता ही नहीं था, ऐसे ही घुसा दिया कार्बन स्टील का आईक्यूआई डुप्लेक्स में, समझे। तो ये सब चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा, आज नहीं तो कल, पांच साल के बाद या तो दस साल के बाद ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा। ग्रुप फाइव जो है वो image quality indicator shall be made in tin bronze alloy D and specification इसका ये रहेगा, वो use the bronze including gun metal and valve bronze और lead tin bronze, higher lead content than valve base, ठीक है, ये सब चीज का यूज होता है। तो याद रखो ये आईक्यूआई का क्या-क्या मीनिंग है। आगे बढ़ते हैं हम लोग ओरिजिनल पोजीशन में आ जाते हैं। अभी मैं आपको ये पूरा का पूरा समझा दिया वन नंबर का भी क्या है, तो इसमें आई थिंक मेरे हिसाब से कुछ बाकी नहीं है, राइट। अभी देखो determine the alloy grouping of the material to be examined, तो कौन सा ग्रुप मटेरियल में आप आईक्यूआई यूज कर रहे हैं वो मैं आपको समझाया, zero one, zero two, zero three, one, two, three, four and five, ये समझा दिया। अभी determine the thickness and thickness range of the material, तो ये चार्ट मैंने समझा दिया कि भाई कैसे थिकनेस के हिसाब से आपको कैसे कैसे यूज करना है, कौन सा थिकनेस में कौन सा आईक्यूआई यूज करना है वो मैं समझा दिया। इसके बाद select the application IQI represent the requirement IQI thickness of the alloy, तो आपका आईक्यूआई थिकनेस कौन सा रहता है, वो थिकनेस से कम थिकनेस वाला हम लोगों को कोई भी डिसकंटिन्यूटी वो नहीं मिलेगा, वो हमें आपको समझा दिया। अभी हम आगे बढ़ते हैं बी नंबर का आईक्यूआई। बी नंबर में भी यहाँ पे क्या-क्या फर्क होता है मैं आपको इतना बोल देता हूं, शायद आपको ये लेंथ में फर्क आ जाए या तो ये एएसटीएम का लीड का थिकनेस में फर्क आ जाए, बाकी ये विनाइल प्लास्टिक सबका सेम रहेगा, ये डिस्टेंस भी शायद आपको चेंज हो जाए, लेकिन इसमें वन, वन ए और वन बी उसमें कोई डिस्टेंस में कोई फर्क नहीं है, सभी में सब चीज सेम है। लेकिन यहाँ पे सी जो है इसमें यहाँ पे देखो थोड़ा सिक्स पॉइंट थर्टी फाइव ये तो ठीक है, लेकिन फाइव पॉइंट जीरो एट, अ, थिकनेस और दोनों के बीच में डिस्टेंस देखो यहाँ पे कितना हो गया, maximum distance between axial not less than उन्नीस एम एम, मतलब यहाँ पे उन्नीस एम एम ये चीज बन गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे वन नंबर ही है ये भी पता है, सी नंबर कौन सा आईक्यू है वो पता है, यहाँ पे लॉन्गेस्ट वायर है वो भी आइडिया है, लेकिन यहाँ पे जो है वहां पे वन इंच था, यहाँ पे पचास पॉइंट एट एम एम, मतलब यहाँ पे वहां पे पच्चीस पॉइंट फोर था, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर था, यहाँ पे थोड़ा चेंज हो गया देखो, तो ये सी में थोड़ा चेंज हो जाएगा, तो सभी में सब चीज सेम नहीं रहेगा और सबका ये थिकनेस भी चेंज हो जाएगा। आपको देखो यहाँ पे, यहाँ पे कितना था पच्चीस पॉइंट चार, मतलब ये वायर का विड्थ बोलते हैं, क्या बोलते हैं विड्थ भी बोलेंगे या लेंथ बोलो, समझो लेंथ, समझो लेंथ इतना है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं।
Minimum distance between axes of the wire and not less than 3 times of the wire diameter and not more than 5.08, ठीक है। यहाँ पे यही चीज आपको 5 इतना मिनिमम इतना हो गया और मिनिमम डिस्टेंस इससे भी मोर देन नहीं, 19 से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, वो भी बोल दिया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये डी है, डी तो भाई बहुत कंफ्यूजन वाला है। यहाँ पे देखो ये लार्जेस्ट नंबर 21 है। अभी मैं ये बोलूं ये नंबर यहाँ पे है, ऊपर है, ये स्टेम के जस्ट नीचे, ये सब में साला नीचे था, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ कुछ लोग यहाँ पे भी घुसा देते हैं, ठीक है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, ऐसा कोई रॉकेट नहीं है, तो ऐसा टेंशन नहीं लेने का कि यहाँ पे इतना चेंज है। तो यहाँ पे भी सी एंड डी दोनों सेम है, यहाँ पे भी ये दोनों का बीच का देखो डिस्टेंस 19 एम एम यहाँ पे भी हो गया और यहाँ पे 50 का लेंथ हो गया। ये जो है हमारा लेंथ वो भी 50 का, मतलब थोड़ा मोटा हो गया, ऐसा है, नो और कोई फर्क नहीं है। और यहाँ पे थोड़ा चेंज हो गया, देखो ये दोनों वायर के बीच में यहाँ पे स्पेसिंग में पंद्रह पॉइंट और नाइन पॉइंट सिक्स हो गया। तो आपको ये वायर का थोड़ा बहुत डिफरेंशिएट करना आना चाहिए। कोई आपको पूछेगा कि ये क्या है, उसका थिकनेस 12.7 होता है, कोई पूछेगा ये 1 क्या है, तो आपको तुरंत अभी बताना है। कोई पूछेगा ये डी क्या है, कोई पूछेगा 21 क्या है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे 21 आया है इसके लिए वही वायर दिखना चाहिए, ऐसा नहीं है। वो सबसे मोटा जो वायर है उसका वो नंबरिंग सिस्टम है और कुछ नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अभी, अभी ये वायर हमने साला बना तो लिया, लेकिन अभी इसमें थोड़ा और डेप्थ जाते हैं। ये जो वायर का डायामीटर है, ये समझो ये यहाँ पे 6 नंबर है, उसका डायामीटर 0.25 है। तो मुझे कौन सा डायामीटर में कौन सा, कभी-कभी देखो मैन्युफैक्चरिंग जब हम करते हैं इसको, जो लोग वायर टाइप आईक्यूआई बनाते हैं उसका डायामीटर का टॉलरेंस क्या होता है, उसका थिकनेस का टॉलरेंस क्या होता है, तो यहाँ पे लिखा है देखो, अगर वो वायर इसके बीच में है डायामीटर तो उसमें टॉलरेंस 0.0025 होगा। अगर मैं आपको ये बोलूं 0.5 से अगर 1.6 का डायामीटर वाला है तो उसमें आपको 0.02 mm तक प्लस और माइनस का वो थिकनेस का डिफरेंस चलेगा। जनरली ये हम लोग थिकनेस गेज से भी मेजर करते हैं या तो फिर क्या करते हैं वर्नियर से, लेकिन ये तो बहुत छोटा है तो वर्नियर से मुश्किल है, डिजिटल वर्नियर से शायद हो जाए, लेकिन हम लोग थिकनेस मीटर से भी चेक कर सकते हैं अगर करना है तो। वै-, वैसे वहां पे थिकनेस मीटर भी घंटप्पा नहीं बैठेगा, एकदम सुई जैसा है तो वो कहां से बैठेगा, डी, डी वायर में शायद बैठ जाए आपको, डी सेट में आपको बैठ जाए, लेकिन C B and A set में नहीं बैठेगा। तो इसका एक अलग से इंस्ट्रूमेंट है वो, मतलब जो थिकनेस हम लोग चेक करते हैं ना वैसा ही वो माइक्रोमीटर वगैरह सबसे भी हम लोग ये कर सकते हैं, डिजिटल वर्नियर से वगैरह सब चीज जो भी है देख लो आप, सबसे छोटा वाला है उससे, और इसका ये लिमिट है इसका मैन्युफैक्चरिंग का। अभी आगे बढ़ते हैं, मैं यहाँ पे वायर टाइप समझाया, लेकिन ये वॉल टाइप का है, ये पूरा का पूरा जो सीरीज है ना वो वॉल टाइप का है, ठीक है, वॉल टाइप का कल समझाएंगे, आज नहीं। आगे बढ़ते हैं, हम लोग कहाँ पहुंचे थे, यहाँ पे मैंने बहुत सारे वायर टाइप आईक्यूआई दिखाए गए हैं, वो आप देख लो। यहाँ पे देखो वन बी सेट है, ये वन सी है, यहाँ पे बी है, ये वाइट वॉल टाइप आईक्यूआई है, ये वॉल टाइप आईक्यूआई, यहाँ पे फोर्टी वॉल है, ये वन टी वॉल है, ये टू टी वॉल है, ये थोड़ा बड़ा होता है, टू टी वॉल कंपलसरी होता है। यहाँ पे लीड नंबरिंग है टू पॉइंट सिक्स है, यहाँ पे थ्री पॉइंट फोर है। इसमें भी बहुत सारे सिस्टम, यहाँ पे एक नॉच है, यहाँ पे देखो ऐसा नॉच है, यहाँ पे टिटेनियम लिखा हुआ है और ऐसा नॉच है, यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव, यहाँ पे फोर पॉइंट जीरो लिखा हुआ। ये सब चीज का धीरे धीरे डिस्कशन आगे आएगा, तो मैं अभी समझाता हूं। अरे ये तो कर लिया ना हमने, आगे बढ़ते हैं। अभी रेडियोग्राफिक इमेज आ, जो आईक्यूआई है वो थोड़ा बहुत आज स्टार्ट कर देते हैं। देखो, penetrameter is a device whose image on the radiograph is usually determine the radiographic quality level, उसको बोलते हैं सेंसिटिविटी। अभी मैं ये बोलो आईक्यूआई ये, ये घनचक्कर चीज है क्या, तो ये चीज आप रेडियोग्राफिक जब इमेज लेते हैं तब आपको उसका सेंसिटिविटी चेक करना पड़ता है, और वो सेंसिटिविटी डिटरमाइन करने के लिए, ये रेडियोग्राफिक क्वालिटी चेक करने के लिए वो आईक्यूआई लगाया जाता है। हमें कैसे पता चलेगा कि वो RT Film बराबर लिया है कि नहीं लिया है, वो source to object distance proper रखा है कि नहीं रखा है, वो चीज हमें कैसे पता चलेगा। यहाँ पे होता है ना, मैं आपको एक सोर्स टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिखाता हूं। समझो ये सोर्स है, यहाँ पे कोई एक ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे यहाँ पे नीचे एक फिल्म है, तो ये जो डिस्टेंस है सोर्स टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस उसको कैपिटल डी बोलते हैं, इतने से ये डिस्टेंस है उसको स्मॉल डी बोलते हैं, ये जो है उसको एफ सोर्स साइज बोलते हैं। UG is equal to F into small D divide by capital D, ये रूल्स है। ये हमको यूजी जो है कुछ मिनिमम लिमिट से ज्यादा नहीं जाना चाहिए, वरना डबल डबल दिखेगा हमारा इमेज। तो हमें कैसे पता चलेगा, कुछ थोड़ा बहुत भी डबल दिखेगा ना तो भी कभी-कभी एक्सेप्ट है कि नहीं है, तो उसका सेंसिटिविटी ये फिल्म के अंदर हमको चेक करने के लिए आईक्यूआई लगाया जाता है। नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है, ये आईक्यूआई इसी के लिए लगाया जाता है। It is not purpose to use the judging the size of the establishing the acceptance limit of discontinuity. भाई हम लोग ये डिसकंटिन्यूटी नहीं चेक कर रहे अभी, तो हम क्या चेक कर रहे हैं, खाली फिल्म का सेंसिटिविटी चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिखा इट इज नॉट पर्पस, इसका पर्पस ये नहीं है कि जज, जज करता है फिर वो डिसकंटिन्यूटी का साइज जो है वो मतलब डिसकंटिन्यूटी एक्सेप्ट है कि रिजेक्ट है ऐसा बोल देगा, ऐसा नहीं है, इसका मतलब ऐसा नहीं है, ठीक है। Okay, penetrameter is simply thin strip of metal and that have similar composition. क्या लिखा है? सिमिलर कंपोजिशन। क्या लिखा है? Similar composition as the material to be tested. Generally penetrameter है उसका जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी का जो सिमिलरिटी है उसी के हिसाब से वो मटेरियल का बनाया हुआ रहता है। ओके, तो penetrameter thickness is usually two percent of the specimen thickness. Okay, समझो मेरे पास 100 एम एम थिकनेस का एक प्लेट है तो मुझे 2 एम एम का थिकनेस का ये पेनेट्रामीटर लगाना पड़ेगा, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है। ओके, अभी मैं दूसरी तरह से समझाता हूं। तो penetrameter thickness is usually 2% of the specimen thickness. Penetrameter के अंदर हम लोगों को 2%, देखो सेंसिटिविटी हमको कितना चाहिए, 2% चाहिए, तो 2% चाहिए तो हम लोग अगर पेनेट्रामीटर ही 2% का लगा देंगे और वही पेनेट्रामीटर प्रॉपरली अगर दिख जाए तो फिर हम लोग बोल देंगे ना यस दिस इज ओके, 2% हमारा अचीव हो गया। तो कल मैंने एक ऑफलाइन में क्वेश्चन पूछा था, 2% हमको बोला है तो 3% चलेगा कि नहीं चलेगा, और 1% चलेगा कि नहीं चलेगा। कोई बोल सकता है 1% चलेगा कि नहीं चलेगा, 3% चलेगा तो चलेगा कि नहीं चलेगा? तो 3 करके यस करो या 3 करके नो करो तो मैं समझ जाएगा 3% नहीं चलेगा। अगर 3 करके यस किया तो मैं समझेगा 3% चलेगा। सेंसिटिविटी 3% RT Film के अंदर चलेगा कि नहीं चलेगा? 3 करके यस की बहुत सारे लोगों ने किया है भाई, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा यार। देखो 3%, अब मैं दूसरी तरह से समझाता हूं। समझो मेरा 100 एम एम थिकनेस है, कितना है 100 एम एम थिकनेस, उसमें मुझे 2% हमारा सेंसिटिविटी चाहिए। इसका मतलब 2 एम एम का डिसकंटिन्यूटी मुझे मिनिमम दिखना चाहिए। 1.5 का शायद दिखे ना दिखे नो प्रॉब्लम, लेकिन 2 एम एम का तो मुझे दिखना ही चाहिए। अगर मैं 3 एम एम बोलता हूं तो 3 एम एम का दिखना चाहिए, इसका मतलब तो 2 एम एम छूट जाएगा। इसकी वजह से ये 3 एम एम नहीं चलेगा, हमको 2 एम एम से नीचे वाला सब चलेगा, मतलब 1.5 का चलेगा, 1% वाला चलेगा, 3% नहीं चलेगा, ठीक है। 3% सेंसिटिविटी नहीं चलेगा, 2% से बिलो सेंसिटिविटी होना चाहिए, 2 या तो 2% या 2% से बिलो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The lead number on the penetrameter, penetrameter को पेनी भी बोलते हैं, बहुत बड़े बड़े लोग जो है ना अमेरिकन लोग, उसको वो पेनी भी बोलते हैं, ठीक है, हम लोग पेनेट्रामीटर ही बोलते हैं, ठीक है। Lead number on the penetrameter penny usually indicate the thickness of the penetrameter in thousand of the inch. अभी यहां पे लीड नंबर 2 लगाया हुआ है, तो 2 डिवाइड बाय 1000 करना है, कितना करना है 1000, वो इंच में, इंच में बोलेगा वो, तो 0.002 इंच, तो इतना इंच का वो थिकनेस है ये पेनेट्रामीटर का। कितना थिकनेस है 2, यहां पे जो भी नंबरिंग सिस्टम दिया गया है उससे डिवाइड बाय 1000 करना है, तो उतना उसका थिकनेस है मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं, तो आइडेंटिफिकेशन विथ विल वेरीज, कहां गया भाई साहब ये? हाँ, तो identification will vary depend on the type of the penetrameter, ASTM हो, ASME हो, डीन स्टैंडर्ड हो या मिलिट्री स्टैंडर्ड हो या दूसरा कोई भी स्टैंडर्ड हो, पिनाकिन स्टैंडर्ड हो, जापानी स्टैंडर्ड हो या ब्रिटिश स्टैंडर्ड, बीएससीएन स्टैंडर्ड हो, कोई भी स्टैंडर्ड हो, सबका अपना अपना आइडेंटिफिकेशन अपने अपने हिसाब से सब लोगों ने अपने कुल्ले टिके हुए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इंडिया ही पीछे थोड़ा है, हम लोग आगे हो जाएंगे, डोंट वरी। आगे बढ़ते हैं। The तो showing below three holes are drilled into the penny. देखो तीन हॉल यहाँ पे ड्रिलिंग किया जाता है मेरे भाई, पहला हॉल, दूसरा छोटा हॉल, इससे थोड़ा बड़ा हॉल, इसको बोलते हैं टू टी हॉल, बीच वाले को बोलते हैं खाली वन टी हॉल, और लास्ट वाला थोड़ा बड़ा हॉल है उसको बोलते हैं फोर टी हॉल, ठीक है। ये तीन हॉल यहाँ पे रहता है और तीनों तीनों हॉल का मैंने यहाँ लिखा है। सबसे लास्ट वाला जो मोटा है उसको फोर टी बोलते हैं, बीच वाले को वन टी बोलते हैं और सबसे लास्ट वाले को टू टी बोलते हैं। अगर मेरा टू परसेंट सेंसिटिविटी चाहिए, यहाँ पे लिखा है ना कि भाई टू परसेंट सेंसिटिविटी है, तो वो टू परसेंट सेंसिटिविटी के लिए मुझे टू टी हॉल तो कंपलसरी दिखना ही चाहिए। ये फंडा माइंड में घुसा लो। ओके, इसका सिलेक्शन है वो मैं आगे समझाएगा। वायर टाइप जैसा किया ना उसी के आगे एक वायर का एक लाइन था और कुछ नहीं था, ठीक है। आगे मैं समझाता हूं धीरे धीरे। Lead number on the penetrometer ये तो समझा दिया। Identification varies depend on the type of penetrometer, ये सब लोगों ने टिकाया हुआ है। आगे बढ़ते हैं। As shown below three holes are drilled into the penetrometer, the diameter which are specifically चार डाया है, वन डाया है एंड टू डाया है, times of the thickness of the penetrometer. Thickness समझो मैंने यहां पे टू लिखा है तो टू डिवाइड बाय इसका कितना पेनेट्रामीटर का थिकनेस था, टू डिवाइड बाय थाउजेंड करेंगे उतना इंच का वो पेनेट्रामीटर का थिकनेस था, राइट। कोई लिख सकता है zero point zero zero two inch, ठीक है। अभी ये वॉल जो है ना वो यहां पे ये टू टी होगा, मतलब टू इंटू, अब इसको मैं यहां पे इसका थिकनेस बोलूं two into zero point zero zero two, तो यहां पे बनेगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो दूने चार, ठीक है। यहां पे इसका थिकनेस इतना इंच होगा, ये हॉल का थिकनेस समझो, डायमीटर समझो, जो भी समझो, ठीक है, इसका इतना होगा। ये वन टी तो यहाँ पे तो इतना ही बनेगा zero point zero zero two inch, ठीक है। यहाँ पे ये बनेगा चार इंटू चार दूने आठ, मतलब इसको इंटू फोर करना है तब जाके ये बनेगा, मतलब zero point zero zero eight, ठीक है, इंच, सभी में इंच में। तो ऐसा बनेगा मेरे भाई, नया कोई रॉकेट नहीं है। यहां पे ऐसा लिखा है, three holes are drilled into the penetrometer, diameter of which respect to four, one और two times of the thickness of the penetrometer. तो पेनेट्रामीटर यहां पे दो है तो पेनेट्रामीटर का थिकनेस इतना हुआ, तो ये वॉल का जो थिकनेस समझो या डायमीटर समझो, जो भी समझो, उसका कितना हुआ, इसको उतना टाइम करना है। टू टी है तो उसको टू करना है, वन टी है तो वन तो खुद है ही, और फोर टी है तो उसको फोर से गुनना है, ठीक है। नया कोई रॉकेट साइंस नहीं है मेरे भाई। यस लिखा है, देखो फरीद ख्वाजा सर ने लिखा है two T is the twice the thickness of material, yes definitely, और फोर टी मतलब फोर टाइम थिकनेस ऑफ द हमारा पेनेट्रामीटर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
कहां पहुंचे थे? हाँ, यहां पे the above penetrometer is military standard type with two inch, uh, 2.0 inch actually represent the thickness of the part which are uh, which are intended 2 inch. मतलब ये 2 इंच जो पार्ट है उसका वो दिखाता है। और यहाँ पे एफ ही लिखा है, देखो एफ ई, एफ ई इंडिकेट्स, यहाँ मेरा गलती हुआ है, मुझे कैपिटल एफ ई डालना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा थोड़ा बहुत आपको भी समझना है। F E indicates the steel penetrometer material, ये एफ ई जो है स्टील का पेनेट्रामीटर है, मतलब ये मटेरियल वन वाला सिस्टम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ASTM and ASME parameters have identification number. देखो ASTM and ASME, सबसे पहले बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, साला ASME है क्या, ASTM क्या है? American Society of Testing Material, American Society of Mechanical Engineering और AW American Welding Society, ठीक है, American Institute, American Welding Society. अभी देखो सबसे पहले भाई, मेरे भाई, सबसे पहले है ना पीएचडी हुआ, सबसे पहले ASTM बना। याद रखो, आप माइंड में समझना है ASTM, AWS और ASME क्या है, अगर समझना है तो याद कर लो कि सबसे पहले एक कॉलेज था कैम्ब्रिज समझो, या अमेरिका का कोई बड़ा कंपनी ऐसा समझो, या बहुत सारे लोग थे उसमें, बहुत सारे लोग काम कर रहे थे, सभी लोगों को एक एक मटेरियल दे दिया गया, भाई तू इसमें पीएचडी कर, भाई तू इसमें पीएचडी कर, या तो इंटरेस्ट के हिसाब से सब लोग ने पीएचडी किया, सभी पीएचडी को ASTM के अंदर बिठा दिया गया पार्ट वाइज। फिर क्या किया ASTM ने बराबर चकाचक पूरा बुक बना लिया कि अगर मैं carbon steel 516 grade 70 S, sorry A 516 grade 70 उसमें पीएचडी हुआ, और पीएचडी के हिसाब से इसका पूरा का पूरा पेजेस एक ASTM के अंदर बिठाया दिया गया, ए 516 ग्रेड 70 ऐसा बनाया दिया गया। अभी क्या हुआ, इसके अंदर टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या है, मटेरियल का क्या क्या प्रॉपर्टीज है, इंपैक्ट कैसा वो बिहेव करेगा, और उसके बाद बेंट में कैसा वो बिहेव करेगा, इसके बाद उसका मेटालिक प्रॉपर्टी में वो मैग्नेटिज्म जो है वो कैसा इफेक्ट करेगा, प्लास्टिसिटी कैसा इफेक्ट करेगा, मटेरियल साइंस एंड मेटलर्जी देखा है ना आपने, इसमें ये पूरा का पूरा पीएचडी ASTM में घुसा दिया गया। अभी क्या हुआ, ASTM को भाई साहब ASME market में एंट्री किया, मार्केट में एंट्री करने के बाद ASME बोला भाई देख ASM, ASTM तू चला रहा, मुझे तुम्हारा पूरा का पूरा स्टैंडर्ड एडॉप्ट करना है, तो तुम मुझे दे दे, मैं तुमको पैसा देता हूं। तो भाई साहब उसने भाई बड़ा पैसा दिया, खिलाया खुलाया जो भी किया, और ASME ने एडॉप्ट कर लिया। अभी ASME क्या करेगा, ASME उसने एडॉप्ट किया तब बहुत सारे एग्रीमेंट किए, तो इसके, इसके लिए ASTM ASME का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ASME ASTM का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ठीक है। American Society of Testing Material है, American Society of Mechanical Engineering है, दोनों अलग-अलग चीज है। अभी क्या हुआ, मैं आपको फिलर की बात करूं तो सबसे पहले AWS के अंदर फिलर था, ठीक है।
Filler material, welding material 7018, वो सब चीज था ना, वो एडब्ल्यूएस के पास था। वो एडब्ल्यूएस से भी एएसएमई ने एडॉप्ट करके उसका बना लिया एएसएमई सेक्शन 2C, ऐसा बना लिया, ठीक है। फिर उसका एक कोड हो गया, स्टैंडर्ड हो गया, ठीक है। ऐसा है, नया कोई रॉकेट नहीं है, ये एक दूसरे के ब्रदर ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एएसएमई अभी देखो S A 516 ग्रेड 70 वो हो गया। अगर आगे ऐसे लगा है तो वो एएसटीएम, एएसएमई का है। अगर खाली ए लगा है, एस खाली ए 516 ग्रेड 70, दोनों भाई साहब एक ही है, एक ने ए लगाया है, एक ने ऐसे लगाया है, नया कोई रॉकेट नहीं है, आप देख लो। ऐसा आता है ना, बहुत सारे लोगों ने मार्केट में देखा होगा, पाइपिंग का ड्राइंग है, इसमें ए, ए वन जीरो सिक्स और एस ए वन जीरो सिक्स ऐसा देखा होगा, किसी ने देखा है ऐसा? हाँ भाई बोलो, आंसर दो भाई, चैट बॉक्स में आंसर दो। ऐसा देखा है ए वन जीरो सिक्स या एस ए वन जीरो सिक्स, ऐसा दोनों टाइप का आएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, ए लिखा है तो एएसटीएम के कंस्ट्रक्शन कोड के हिसाब से है और एस ए लिखा है तो एएसएमई के कंस्ट्रक्शन के कोड के हिसाब से, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। ASME and ASTM, ASTM and ASME parameters have a identical number, उसका सेम आइडेंटिकल नंबर है। तो यहाँ पे ये जो आइडेंटिकल नंबर है उसका सेम है, that represent the thickness of the penetrometer. ये पेनेट्रामीटर का थिकनेस दिखाता है। कैसा, अगर 5 है तो 5 डिवाइड बाय 1000 करना है, इज इक्वल टू 0.005 इंच में। तो यहाँ पे ऊपर लिखा ही है, देखो आप यहाँ पे है ऐसा। The number 5 represent the thousand of the inch, therefore the actual thickness of the penny is 0.005. 005 is represent the 2% of the 1/4 part of X-rays. 2% 1/4 part of X-rays. ये जो रिप्रेजेंट करता है हमारा 1/4 पार्ट जो है उतना एक्सरेज उसको एब्जॉर्प्शन वगैरह रिप्रेजेंट करेगा। ओके, यहाँ पे देखो ये लिखा है ना 0.005 इंच। आगे बढ़ते हैं। Based on diameter of hole perceptible on the radiograph, the quality level of equivalent, uh, sensitivity can be determined in shown below. तो ये टेबल में यहाँ पे सेंसिटिविटी दिखाएगा, equivalent sensitivity, quality level, penny और परसेंटेज, uh, परसेप्टिबल होल, ठीक है। यहाँ पे ऐसा बहुत सारे दिखाए गए हैं। ओके, सेंसिटिविटी स्टैंडर्ड। तो सेंसिटिविटी स्टैंडर्ड क्या है? सबसे पहले सेंसिटिविटी स्टैंडर्ड ये है कि if the specification required that the radiograph have a sensitivity 2%, this would means the thickness of the pen, uh, thickness of the penetrometer must be 2% or less the thinnest section of the specimen being radiograph. इसका मतलब ये हुआ कि समझो आपका आईक्यूआई में 2% सेंसिटिविटी का मीनिंग ये है कि उसके नीचे का थिकनेस का जो है वो नहीं करेगा तो चलेगा, लेकिन 2% तक तो चलना ही है, आपको करना ही है। समझो मैं 200 एम एम थिकनेस है, कितना है 200 एम एम थिकनेस, अगर मेरा 2% सेंसिटिविटी है तो 200 एम एम का 2% कितना है हुआ 4 एम एम, तो 4 एम एम के नीचे का डिसकंटिन्यूटी है वो नहीं दिखाएगा आपका रेडियोग्राफ के अंदर। अगर 4 एम एम से ऊपर का कोई भी डिसकंटिन्यूटी है वो दिखाएगा। समझने के लिए थोड़ा अजीब लगेगा आपको, लेकिन यस यही फैक्ट है, ठीक है। Furthermore, in the analysis of the radiograph, the image of the penetrameter must, क्या लिखा है, must clearly show 2T hole. आपको 2T hall दिखना ही चाहिए क्योंकि आपका 2% रेडियोग्राफिक जो है वो उसका सेंसिटिविटी है, तो 2% नहीं दिखेगा तो कांड हो जाएगा, याद रखो। आगे बढ़ते हैं। As shown below, if the radiograph has a 2T sensitivity, it can be reasonably considered that the void or discontinuity of the same diameter would be detected in viewing the film. अगर 2 इंटू टू टी लिखा है तो 2 जो है वो तो हम समझ गए, और टू टी जो है वो ये हॉल का है, तो टू टी अगर हमको दिख गया तो समझो वो 2% हमने सेंसिटिविटी कवर कर लिया, ठीक है। ऐसा है, नया कोई रॉकेट नहीं है भाई। यहाँ पे देखो आगे बढ़ते हैं। Okay, as shown below, it is generally required the material under the penetrameter be equal to the thickness of the material being radiograph. अभी देखो याद रखो, आपका जो generally required the material under the penetrameter, तो पेनेट्रामीटर का थिकनेस आपको मटेरियल का जितना थिकनेस है वैसा ही रहना चाहिए। अभी आप यहाँ पे ऐसा सोचेंगे कि यहाँ पे ऐसा नहीं है, तो मेरे भाई यहाँ पे रेनफोर्समेंट थोड़ा है, ऊपर थोड़ा रेनफोर्समेंट है, तो ए रेनफोर्समेंट, ए रेनफोर्समेंट, यहाँ पे उतना रेनफोर्समेंट का यहाँ पे सीम लगाया जाता है, उसको बोलते हैं सीम। सीम को लगाने के बाद सीम जो है वो उसके ऊपर पेनेट्रामीटर लगाना है आपको। Hole type IQI, wire type IQI है, उसके ऊपर एग्जैक्ट लगा दिया जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ऐसे जनरली देखो कैसे वायर टाइप आएगा, ऐसे ऐसे आएगा, राइट। इसके ऊपर ऐसा 6 वायर लगा दो। वायर टाइप आईक्यूआई आपको अलाउड है वेल्ड सिम के ऊपर लगाना, लेकिन हमारा ये सिम टाइप का मतलब जो भी है होल टाइप आईक्यूआई है वो यहाँ पे ही लगाना पड़ेगा, वेल्ड सिम के बाहर लगाना पड़ेगा, इसके अंदर अलाउ नहीं है। उसका रीजन क्या है मैं आपको बोल देता हूं। समझो यहाँ पे ऐसा वॉल टाइप आईक्यूआई लगाया, यहाँ फोर टी वॉल है, यहाँ वन टी वॉल है, यहाँ पे टू टी वॉल है, ठीक है, ये टू टी वॉल है। अभी क्या होगा, ये टू टी वॉल के यहाँ पे आएगा, समझो यहाँ पे भी कोई टू टी वॉल का एक पोरोसिटी होगा, तो यहाँ पे ये जो फिल्म है उसके अंदर देखो यहाँ पे तो हमको काला काला दिखेगा ही दिखेगा, क्योंकि वो टूटी तो हमको वॉल दिखेगा, वहां पे ड्रिल वॉल है और वॉल का डेंसिटी कम है, डेंसिटी कम होने के चक्कर में फिल्म के अंदर हमको ब्लैक दिखेगा, लेकिन मटेरियल के अंदर समझो यहाँ पे डिसकंटिन्यूटी है तो वो भी वहां पे उसी के नीचे छुप जाएगा, पता ही नहीं चलेगा। उसी की वजह से ये चीज अलाउ नहीं है। याद रखो wall type IQI all time intersect area से आगे ही लगाना चाहिए, इंटरसेक्ट एरिया से बाहर ही लगाना चाहिए। आ, ये दिस इज अ ट्रू, ठीक है, आप लोगों को याद रखना है तो भी ठीक है, वरना आप आगे बढ़ते रहो। आगे बढ़ते हैं। In some cases shim can be placed in under the under the specimen और सॉरी पेनेट्रोमीटर। तो यहाँ पे शिम भी कभी-कभी लगाया जाता है क्योंकि थिकनेस जो है उसका रेनफोर्समेंट, रूट का रेनफोर्समेंट गिनो। मैंने समझाया था ना एएसएमई सेक्शन 8 डिवीजन 1 में ऑफलाइन वाले को समझाया था कि एक टेबल है यूडब्ल्यू 33 या 34 ऐसा करके टेबल है, 33 या 34 ऐसा टेबल है, वहां पे रेनफोर्समेंट कितना है वो भी समझाया था। उसके बाद बी 31.3 में भी अप टू 6 एम एम थिकनेस है पाइप का आपका, तो आपका रेनफोर्समेंट या रूट प्रोट्रूशन जो है वो मैक्सिमम 1.5 से ज्यादा नहीं जाना चाहिए। अगर 6 से 13 है तो आपका रेनफोर्समेंट जो है रूट का रेनफोर्समेंट, रूट प्रोट्रूशन गिनो या तो फिर रेनफोर्समेंट ऊपर का गिनो, वो आपको 3 एम एम से ज्यादा नहीं जाना चाहिए। 13 से आपको 25 तक थिकनेस है आपका पाइप का, तो आपको 5 एम एम से ज्यादा आपका रेनफोर्समेंट या तो रूट प्रोट्रूशन नहीं जाना चाहिए। और अबव 25 एम एम है तो आपको कितना नहीं जाना चाहिए, 6 एम एम के 8 एम एम, कोई बोल सकता है भाई ऑफलाइन वाले, कोई बोल सकता है? अप टू 25 एम एम से ऊपर जब रहेगा तब 8 एम एम से ज्यादा नहीं जाना चाहिए या 6 एम एम से, कोई बोल सकता है, कोई लिख सकता है? किसी को नहीं लिखना है। देखो मतलब आप लोग हमारा पुराना लॉकडाउन हो या फिर अभी रिसेंटली जो सेशन किया हो वो नहीं देखा गया है, याद रखो आपको 6 एम एम से ज्यादा नहीं जाना चाहिए, ये आप याद रखिए, ठीक है। तो ये थिकनेस का ASME B thirty one point three का लिमिट है। आप, आप, आपका पाइप का थिकनेस अप टू 6 एम एम है, 1.5 से ज्यादा ठीक है वो रेनफोर्समेंट नहीं चढ़ना चाहिए। अगर चढ़ गया तो आपको एनसीआर भी डाल सकते हैं, अगर चढ़ गया तो आपको ग्राइंडिंग से निकालना पड़ेगा और वहां पे हार्डनेस चेक करना पड़ेगा। बहुत सारे मगजमारी है, वो सब चीज अलग मैटर है, ठीक है। वो एनसीआर आएगा तो हम लोग उसका बात डेप्थ में करेंगे। आगे बढ़ते हैं। Unless otherwise allowed, the penny should be always be placed in source side. देखो पेनी ऑल टाइम कहां पे लिखा है, सोर्स साइड। तो आपको कोई भी आईक्यूआई है ऑल टाइम सोर्स साइड ही लगाना है, याद रखो। हाँ, अगर कुछ भी चांस नहीं है, पॉसिबिलिटी नहीं है, तो ही आपको ऐसा कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, फिल्म साइड, बाकी तो आपको सोर्स साइड ही लगाना है, ठीक है। लेकिन फिर भी वो क्या टेक्नीशियन क्या जानबूझ के करेगा फिल्म साइड लगाने का, और एफ भी नहीं लगाएगा और बोलेगा हमने सोर्स साइड लगाया है, ठीक है।
It shows, it should also be noted that with the some type of penetrameter, 1T, 2T and 4T hole do not change the diameter below the certain thickness specimen. आपको यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है, penetrameter are always available in other type. However, the flat type this almost common in United State. इसमें वहां पे यूनाइटेड स्टेट में ये चीज फ्लैट टाइप का कॉमन अभी मार्केट में चल रहा है, हमारा इंडिया का मैंने नहीं लिखा है, ठीक है। The wire type IQI European image, wire type IQI जो है European image quality indicator which consist the various thickness of the wire are mounted in placed on the specimen. आपको देखो वायर टाइप आईक्यूआई का ये पूरा का पूरा मैंने बात समझा दिया है। वायर टाइप आईक्यूआई में आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, आपको कंफ्यूजन आईक्यूआई जो है वॉल टाइप में ही होगा, तो वो मैं धीरे धीरे समझाएगा। The smallest wire which can be observed in indication of the sensitivity. तो स्मॉलेस्ट जो वायर है वायर टाइप में वो उसका सेंसिटिविटी अच्छा है वो दिखाता है। मैं आपको बोला 6 नंबर का वायर दिखना चाहिए, लेकिन दिख गया 3 नंबर का भी, तो इसका मतलब well and good, it's very good, sensitivity और अच्छा मिला हमको। The sensitivity judging the minimum thickness in which wall can be observed, beads made steel and arranged in increasing diameter can be placed in specimen in shown sensitivity. Smallest bead visible indicate the sensitivity. तो यहाँ पे सेंसिटिविटी का भी फंडा क्लियर हो गया। फिल्टर की बात करते हैं तो भाई फिल्टर अभी कर लेंगे, अभी मैं थक गया हूं, अभी आशा करता हूं आप लोगों को बहुत ये आ, समझ में आया होगा। Wire type IQI, hole type IQI पूरा पूरा डेप्थ में समझ में आया होगा। बहुत डेप्थ है लेकिन समझो तो वेरी इजी भी है, नया कोई रॉकेट नहीं है। और कैसे आईक्यूआई सिलेक्ट करना है वो भी आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि इसमें नया कोई रॉकेट नहीं है, ये टेबल ही आपको फॉलो करना है, ठीक है। ये टेबल जो है वो पूरा का पूरा आप टेबल फॉलो करेंगे, ऑटोमेटिकली पूरा आइडिया क्लियर हो जाएगा। समझो मेरा 200 एमएम थिकनेस है तो मुझे कौन सा 17 नंबर का वायर दिखना चाहिए, तो 17 number A B C D set में कौन किस में आता है वो देख लेने का। तो 17 नंबर जो है वो ये सेट में आएगा, सेट डी में, तो आपको सेट डी यूज करना है। ऊपर से उसमें 1 2 3 4 5, 5 वायर मिनिमम दिखना चाहिए। 16 नंबर दिखेगा तो वेल एंड गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है कि छोटा उसके और छोटा थिकनेस वाला भी दिख गया, तो इसका मतलब सेंसिटिविटी रेडियोग्राफर ने बहुत अच्छा काम किया। आगे बढ़ते हैं, तो ये सब चीजें अगर सोर्स साइड लगाया तो, लेकिन अगर फिल्म साइड लगाया है तो 16 नंबर का भी दिखना चाहिए, वो this is the compulsory rules, ठीक है। ओके, अभी बात करते हैं वायर टाइप आईक्यूआई की। तो वायर टाइप आईक्यूआई है वो यहाँ पे बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, 12, 15, 17, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 60, 80, 100, 120, 160 और 200, इतने टाइप के हैं। और वायर टाइप में इतना मगजमारी नहीं है, set A, set B, set C, set D, खलास। लेकिन वायर ऑल टाइप आईक्यूआई में बहुत सारे हैं, इसका एक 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 में हम लोग डेप्थ समझेंगे तब आपको पता। इतना ही नहीं है, मैं आपको यहाँ पे शायद टेबल लगाया है कि नहीं लगाया पता नहीं, लगाया है, यस लगाया है ना मैंने। यहाँ पे देखो 5, 7, 10, 12, 15, 17, 20, 25, 30, इतने टाइप के वायर टाइप आईक्यूआई है।
तो इसी की वजह से आप ऐसा समझो wire type IQI, sorry hole type IQI इतने सारे हैं और वो मार्केट में आजकल कम यूज होते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूं आप लोगों को ये सब चीज समझ में आया होगा और हम लोग यहाँ पे सेशन को क्लोज करते हैं। Thank you very much. देखो अभी क्या है, आपका क्वेश्चन ऐसा है कि ये टेबल नंबर टू जो है वायर डायमीटर टॉलरेंस है वो किसके लिए दिया गया है। तो भाई set A, set B, set C and set D, जब कोई भी मैन्युफैक्चरर अपना मैन्युफैक्चरिंग करेगा वो आईक्यूआई बनाने के टाइम पे, तो उसका थिकनेस अप एंड डाउन हो जाएगा, राइट। कभी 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 क्या होता है, अरे हम प्रेशर वेसल बनाते हैं उसमें भी हम लोगों को दस मीटर का बनाना था, कभी कभी बारह मीटर का बना देते हैं, कभी कभी हम लोग दस मीटर के ऊपर पाँच सौ, फाइव हंड्रेड या वन मीटर एक्स्ट्रा कर देते हैं, या तो फिर पाँच सौ हंड्रेड एम एम एक्स्ट्रा कर देते हैं। तो उसका ये जो डायामीटर है, ये जो उसका थिकनेस है, ये पीछे की साइड में थिकनेस बोलो या डायामीटर जो भी आप समझो, ठीक है, उसका डायामीटर है, उसका लिमिट क्या होना चाहिए। समझो मैं आपको ये बोलूं कि छह नंबर का वायर है तो छह नंबर का थिकनेस कितना है, यहाँ पे डायमीटर कितना है 0.25 mm, तो 0.25 mm है, लेकिन ये डायमीटर टॉलरेंस जो है वो मैन्युफैक्चरर को भी दिया जाता है। यहाँ पे वायर डायमीटर है, ठीक है। अभी 0.25 ये इसी की मैं बात करता हूं, तो ये इसमें आता है, ये देखो 0.125, देखो ये क्या लिखा है आपको शायद ना दिखे तो मैं यहां लिख देता हूं 125 less than D less than और is equal to 0.25, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, ऐ-, ऐसा लिखा हुआ है। तो ये, ये लेस देन और इक्वल टू 25 मतलब 6 नंबर का वायर इसमें आएगा, 6 नंबर का। अभी 6 नंबर का डायामीटर इतना इसमें आया, राइट। अभी ये जो है उसका टॉलरेंस डायमीटर का है प्लस और माइनस इतना है, मतलब अगर मेरा 0.25 mm का डायामीटर है तो या तो प्लस 0.005 हो सकता है, या तो फिर 0.25 का 0.005 माइनस हो सकता है। अगर इसका आप प्लस करेंगे तो 0.255 का भी डायमीटर शायद हो सकता है, या तो फिर आप यहाँ पे माइनस करेंगे, सॉरी आपने प्लस किया ना, इसमें प्लस किया, इसमें माइनस करना है, तो यहाँ पे 5 आया, यहाँ पे 4 आया, यहाँ पे 2 आया, यहाँ पे 0 आया, तो ये दोनों के बीच में कुछ भी हो सकता है। डायमीटर एग्जैक्टली 0.25 होना ऐसा जरूरी नहीं है, ये एक लिमिट है, प्लस और माइनस का लिमिट है, ठीक है, नया कोई रॉकेट नहीं है, डोंट वरी। तो ऐसे सबका दिया गया है। समझो ये मैं यहाँ पे 4.06 का समझाऊं, 4.06, तो 4.06 इसमें आएगा, 4 लेस देन डी, मतलब यहाँ पे 4.06 है, ठीक है, 4.06 है, राइट, ये 06 है, और लेस देन और इक्वल टू 8, इक्वल टू 8, तो यहाँ पे ये जो लास्ट वाला है वो लिमिट आया। तो अभी मैं यहाँ पे बात करता हूँ, इसका लिमिट 0.05 है, तो अभी 4.06 का डायामीटर है, सॉरी ये फोर पॉइंट जीरो सिक्स वो प्लस और माइनस, प्लस और माइनस जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो सकता है, या तो फोर पॉइंट जीरो सिक्स का माइनस जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो सकता है, ठीक है। अगर ये कैलकुलेट करेंगे तो आपको मिलेगा फोर पॉइंट जीरो छह पांच ग्यारह, गलती हुआ यहाँ पे ऐसा हो जाएगा, फोर पॉइंट इलेवन भी हो सकता है, और या तो यहाँ पे आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा वन जीरो और फोर, तो फोर पॉइंट जीरो वन। तो ये डायमीटर का ये लिमिट हो गया, इसके बीच में ही मैन्युफैक्चरर को ये डायमीटर वाला बनाना है, अदरवाइज प्रॉब्लम क्या होगा, आपका वो अठारह नंबर नहीं गिना जाएगा, ठीक है। डायमीटर थिकनेस का रेंज है ये, ये मैन्युफैक्चरर के लिए है, हमारे लिए तो हम बोल सकते हैं यस हमारे लिए भी है, अगर हमारे पास ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट है कि वो उसका डायमीटर चेक कर सके ऐसा छोटा सा, तो फिर हम लोगों को भी ये काम आएगा। बहुत सारे जब ये सब चीज कहाँ पे होता है पता है, जो लोग मास प्रोडक्टर है, जो लोग मास प्रोडक्टर है wire type, hole type, I Q I के, उस टाइम पे उसका इंस्पेक्शन जब होता है, मैन्युफैक्चरिंग होता है, उस टाइम पे ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा ये डायमीटर टॉलरेंस लिमिट, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको ये बात समझ में आया होगा, राइट। हेलो,
एआई करता है उस टाइम में क्या अ, जो इंस्पेक्टर होता है Welding वो करता है?
देखो आपका क्वेश्चन है स्पॉट RT का, राइट। स्पॉट RT में स्पॉट कौन डिसाइड करता है, तो सबसे पहले आपको आपका कंपनी का प्रोसीजर देखना पड़ेगा। कंपनी के प्रोसीजर में स्पॉट जो है वो कौन डिसाइड करता है, वहां लिखा होगा कि स्पॉट इज डिसाइडेड suitable welding inspector या पाइपिंग इंस्पेक्टर या तो व्हाटएवर, जो भी पाइपिंग इंस्पेक्टर तो नहीं बोलेंगे, Welding इंस्पेक्टर या क्वालिटी इंस्पेक्टर होता है, ठीक है।
मतलब मैनुअल में क्या?
Generally otherwise in scope of the TPI, otherwise client scope. Generally spot जो है वो क्लाइंट्स के स्कोप में रहता है, क्लाइंट खुद रिसर्च, जो जिसने आपको ऑर्डर दिया है वो बंदा करता है, ठीक है। जिसने आपको, समझो एग्जांपल के तौर पे आप एल एंड टी में काम कर रहे हैं, रिलायंस ने आपको काम दिया है, तो रिलायंस का बंदा वो स्पॉट चेक, स्पॉट डिसाइड करेगा कि ये स्पॉट सबसे पुअर स्पॉट चेक आपको सिलेक्ट करना है। वो रिलायंस का बंदा आएगा, एक पूरा का पूरा आपका लॉन्ग सिम है, बहुत लंबा था, इसमें ये स्पॉट सबसे पुअर है, तो वो पुअर स्पॉट है उसका वो सिलेक्शन करेगा और बोलेगा इसी में स्टैम्प मारो और इसी का आप RT सिलेक्ट करो स्पॉट RT में, ठीक है। ओके, ये बात हो गया। समझो रिलायंस का बंदा नहीं आया, भाई वो बड़ा आदमी है, वो नहीं आएगा, वो ऐसा करेगा, वो क्या करेगा, लो, उसका एक थर्ड पार्टी हायर करेगा, वो थर्ड पार्टी को आपके पास बिठा देगा, रिलायंस वाला आएगा भी नहीं। वो थर्ड पार्टी है, जैसे बहुत सारे आजकल कंपनी है ना मार्केट में, वो सब चीज कंपनी का एक टीपीआई आएगा आपके पास और वो, वो रिप्रेजेंट किसको करेगा, रिलायंस को ही रिप्रेजेंट करेगा, तो वो टीपीआई स्पॉट सिलेक्ट करेगा, ठीक है, वो टीपीआई करेगा।
लेकिन सर इन केस में हाँ।
समझो टीपीआई है, टीपीआई है, वो आपको फोन में ही बोल दिया अरे भाई तू कर लेना, तब तो आपके स्कोप में है, तब आप कर लीजिए। लेकिन आपको भी ट्राई कैसा करना है, एकदम पुअर स्पॉट सिलेक्ट करना है, पुअर क्वालिटी वाला जो आपको लगता है वो स्पॉट सिलेक्ट करना है।
ओके, अभी दूसरी बात, अभी रही बात टीपीआई ने सिलेक्ट किया तो सर वो स्पॉट नहीं, वो चेक करो ना, ऐसा नहीं है। टीपीआई जो बोलता है वो आपको करना चाहिए। दूसरी बात, टीपीआई नहीं करता है तो आप करना चाहिए। अगर आप नहीं करता है तब तो वो रेडियोग्राफर है या प्रोडक्शन इंजीनियर, उसको तो पता है यहाँ पे Welding अच्छा मारा है, वो इससे सिलेक्ट कर लो, पास करवा लो, खलास, समझे आप। इसके लिए यहाँ पे बहुत अलीबाबा होता है। और मैं लिटरली देखा हुआ है, मैंने भी ऐसा करवाया है, स्पॉट हमारे हिसाब से नहीं गया है, हम जो बोले थे ये स्पॉट लेना है, लेकिन टीपी बीच वाले बीच वाले जो लोग रहते हैं ना, वो लोग ऐसा करते हैं, दूसरा ही स्पॉट मार देते हैं, हमको पता चलता है, हम लोग खड़े खड़े रह के UT भी करवाते हैं और कभी-कभी हमारे सामने RT भी करवाते हैं। अभी आप सोचेंगे RT मतलब लो लो कैमरा से दिन में करवाएंगे, वहां पे फिल्म चिपकवाए के करवाएंगे, समझे, फिर उसको पकड़ेंगे कि तुम, मैंने तुमको ये बोला था और तुमने तो अलग स्पॉट ले लिया, नहीं चलेगा, तब पूरा का पूरा स्पॉट भी लेना पड़ सकता है। वो पेनल्टी उसके ऊपर है, वो टीपीआई का आपका मिसअंडरस्टैंडिंग कैसा है और अंडरस्टैंडिंग कैसा है उसके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। वो नया कोई रॉकेट नहीं है, लेकिन जनरली टीपीआई के ऊपर आपको ठोकना चाहिए, आपको करना नहीं चाहिए।
सर सर पर बट इस केस में तो ये इन्वॉल्व होता है ना यूज टाइम के लिए, मतलब ये टीपीआई क्या?
यूज टाइम के लिए एआई इन्वॉल्व है तो वो एआई करेगा, एआई नहीं होगा तो कोई उसका थर्ड पार्टी होगा वो करेगा। अगर एआई आपको बोल दिया है तो फिर आपको करना है।
ओके, मतलब एआई डिसाइड करेगा।